कांग्रेस का हाथ फसाद के साथ। आज इसी सवाल के साथ दिन की सबसे बड़ी बहस में R9TV पर मैं श्वेता भट्टाचार्य आप सभी का स्वागत करती हूं। NHRC यानी राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग में शिकायत लेकर कांग्रेस का जाना क्या कुछ कहता है। 19 से 22 दिसंबर तक यूपी में हुई हिंसा शांत हो चुकी है, तो अब क्या कांग्रेस उन फसादियों की पैरवी के लिए आगे आ रही है या फिर कांग्रेस के आरोप जायज हैं, या फिर यूं कहें कि साल 2022 की तैयारी कांग्रेस ने अभी से शुरू कर दी है। ऐसे ही तमाम सवालों के साथ आज की बहस की शुरुआत हम करेंगे, लेकिन उससे पहले कांग्रेस का NHRC में जाना और उसके जाने के क्या कुछ मायने हैं, चलिए इस रिपोर्ट के जरिए समझते हैं।
ये तस्वीरें तो याद ही होंगी। CAA के खिलाफ हुए विरोध प्रदर्शन में यूपी के शहर शहर को जलाने की साजिश हुई और देखते ही देखते विरोध ने आगजनी का रूप ले लिया। हजारों की तादाद में सड़कों पर उतरी भीड़ ने कानून व्यवस्था रोक दिया। बिगड़ते हुए हालात के बीच सीएम योगी खुद उपद्रवियों पर सख्ती से निपटने की बात कहते नजर आए।
तो मैं इस चीज को स्वयं समीक्षा कर रहा हूं, मैं स्वयं देख रहा हूं और जो भी जिम्मेदार होगा उसकी जवाबदेही भी तय करेंगे। इस हिंसा में लिप्त प्रत्येक तत्व की प्रॉपर्टी को जब्त करेंगे और उस जब्त से सार्वजनिक संपत्ति को हुए नुकसान या कहीं पर पब्लिक प्रॉपर्टी को जो डैमेज किया गया है, इसकी भरपाई भी हम उन सभी उपद्रवियों से करेंगे।
सीएम की सख्ती के बाद यूपी में हालात तो काबू हो गए, लेकिन कांग्रेस को अब शायद ये गवारा नहीं। एक बार फिर इस मुद्दे पर सियासत के लिए कांग्रेस ने नया पैतरा आजमाया। अब कांग्रेस अपनी शिकायतों को लेकर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग पहुंची। दावा वीडियो और फोटोज के सबूतों से किया और पुलिस की कार्रवाई पर जांच की मांग उठाई।
जो यूपी में मानव अधिकार का हनन दिन दहाड़े दिन रात हो रहा है उसके विषय में, उसमें वीडियोस हैं, तस्वीरें हैं, फोटोग्राफ्स हैं, नाम हैं, पते हैं, जो लोगों ने वहाँ काले कारनामे किए उनके विस्तृत रूप से डिटेल्स हैं। लगभग 9 बिंदुओं पे हमने कमीशन के सम, कम, हेलो, आप सुन रहे हैं? लगभग नौ विंडोज, नौ, अ, बिंदुओं पे हमने कमीशन को अवगत करवाया है। 23 मृत्यु हुई, तेईस मृत्युओं के विषय में एफआईआर होती है कई, एक भी एफआईआर पुलिस कर्मचारियों के विरुद्ध नहीं हुई है। ये एक उदाहरण दे रहा हूं मैं सिर्फ। उन, उन मौतों के डिटेल्स हैं, किस प्रकार से गोलियां लगी, आंख में लगी, छाती में लगी, पीठ में लगी, कोई एक्शन नहीं है। बीजेपी के, आरएसएस के लोगों को रिक्रूट किया गया है पुलिस मित्र के आधार पे। प्रियंका जी ने बताया कि पुलिस मित्र बनने की कंडीशन ही ये थी कि आपका कद लगभग पाँच फुट दस इंच हो और आप आरएसएस के से जुड़े हों, पदाधिकारी हों। एक वीडियो में हमने दिखाया तस्वीर व्यक्ति की जो पुलिस मित्र है, तस्वीर उसके भाजपा पोस्टर पे पदाधिकारी के रूप में, किस प्रकार से वो गाड़ी से उतर रहा है, उसको और उसके साथियों को डंडा दिया जा रहा है और किस प्रकार से 144 के बावजूद वो उस डंडे का इस्तेमाल करके आगे बढ़ रहा है।
पुलिस प्रशासन और सरकार पर सवाल उठा रही कांग्रेस ऐसे वक्त में सवाल उठा रही है जब खुद कांग्रेस पर हिंसा को बढ़ावा देने के आरोप लग रहे हैं और बीजेपी सीधे-सीधे कांग्रेस पर आतंकवाद का समर्थन करने का आरोप लगा रही है।
जिसकी संलिप्तता दर्शाई गई है। निश्चित रूप से जो कांग्रेस के नेताओं का हाथ आया है तो उसकी भी जांच होगी और अगर उसमें वो दोषी पाएगा तो उसमें कार्रवाई की जाएगी।
19 से 22 दिसंबर तक यूपी के शहर-शहर को सुलगाने वाले हिंसा और हिंसा में मारे गए 23 लोगों की मौत के बाद अब सियासी रोटियां सेकने का वक्त आ चुका है। दंगा करने वालों के अधिकार के लिए कांग्रेस मानवाधिकार की बात कर रही है और दूसरी तरफ बीजेपी कांग्रेस पर दंगे में हाथ होने का दावा कर रही है। लेकिन किसके दावे में कितना दम है ये तो वक्त ही जाने। Bureau report, R9TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand.
तो किसके दावे में कितना दम है ये तो हम जब चर्चा करेंगे तो समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार कांग्रेस का हाथ क्या वाकई में फसाद के साथ है या फिर जो सवाल कांग्रेस की तरफ से उठाए जा रहे हैं वो जायज हैं। लेकिन R9TV के कुछ सवाल हैं, इसी के इर्द गिर्द हमारी चर्चा जो है वो घूमेगी। क्या कांग्रेस फसादियों का समर्थन कर रही है? हिंसा करने वालों के लिए मानव अधिकार की पैरवी क्यों? क्या UP Police की कार्रवाई शक के घेरे में है? घायल हुए पुलिस वालों पर कांग्रेस खामोश क्यों है? यूपी में पुराने मुद्दे कांग्रेस के कितने काम आने वाले हैं? पुराने मुद्दे क्योंकि दिसंबर की बात है और अब जनवरी खत्म होने को है और अब जाकर मानवाधिकार आयोग के पास जाने की बात होती है तो सवाल तो जरूर उठेंगे। हमारे साथ तमाम पैनलिस्ट जुड़े हुए हैं, चलिए इंट्रोडक्शन करा देती हूं। पहले बीजेपी से लीडर हमारे साथ अनिल गोयल जी मौजूद हैं इस वक्त स्टूडियो में। कांग्रेस के लीडर अजय अरोड़ा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। वरिष्ठ पत्रकार प्रेम कुमार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर ऋषि मिश्रा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सपा के लीडर संजीव चौधरी और बसपा के लीडर धर्मवीर चौधरी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। साथ ही साथ पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर पवन सोम भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अजय अरोड़ा जी, आप ही के पास आती हूँ।
ये किसका सपोर्ट कर रहे हैं सर? थोड़ा खुलकर बताइए, फिर आपसे और भी लोगों के सवाल होंगे। किसका सपोर्ट और अब क्यों याद आई? 19 दिसंबर को घटना होती है, उसके बाद दो तीन दिनों तक ये चीजें चलती रहती हैं, 23 दिसंबर तक। अब जाकर याद आई है, एक महीने से ऊपर का वक्त बीत गया, मुद्दा नहीं बचा, या फिर 2022 की तैयारी क्या है ये?
श्वेता जी, खुलकर नहीं, बहुत खुलकर, मैं खुलकर के आगे बहुत इसलिए लगाया है, उत्तर प्रदेश के अंदर तेईस लोगों की जान गई। श्वेता जी, महिलाओं को, बच्चों को किस प्रकार से पुलिस द्वारा बर्बरतापूर्ण काम किया गया, बर्ताव किया गया, इसके वीडियोस सब हमारे पास हैं। जब भी हमारा शीर्ष नेतृत्व Rahul Gandhi जी, Priyanka Gandhi जी राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग से मिले और निष्पक्ष जाँच करने की मांग की। अब आपका सवाल कि देरी क्यों? अरे देरी इनके करनी और कथनी में कितना फर्क है। ये कैसी सरकार है भाजपा की? गोली मारो, लातों के बाद बूतों से नहीं मानते, कोई कहते एक घंटे में हम खाली करा देंगे। अरे ये क्या हो रहा है देश में? मानव अधिकार के पास हम गए, हमने बात रखी, हमने यही तो कहा, बल्कि हमें साधुवाद देना चाहिए, हमने निष्पक्ष जाँच की मांग की।
नहीं तो आप चलिए, बहुत अच्छी बात है, निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, लेकिन ये वीडियोस, ये फुटेज, इन सबको जुटाने में शायद इतना वक्त लग गया होगा। आप यही कहना चाह रहे हैं अजय जी?
बिल्कुल श्वेता जी, किसी भी काम को अगर हम किसी के पास जाते हैं, पूरी तैयारी हमारे पास होनी चाहिए, पूरे सबूत हमारे पास होने चाहिए।
जुटाने में नहीं, हाँ। समझ रहे सर, समझ रहे, समझ रहे, समझ रहे। धारा 144 का
हमेशा सबूतों, सबूतों के आधार पे फैसला होता है, सबूतों के आधार पे ही फैसला होता है।
नहीं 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 नहीं, धर्मवीर चौधरी जी, बिल्कुल, धर्मवीर चौधरी, धर्मवीर चौधरी और संजीव चौधरी, क्योंकि यूपी में गढ़ आपका 2022 में जो चुनाव होना है उसे भी आप देख रहे हैं, और कांग्रेस की सियासत भी यूपी में खासकर, शाहीन बाग तो छोड़ दीजिए सर, आज उस पर जाएंगे ही नहीं, यूपी की सियासत देख रहे हैं। पहले बताइए, स्टैंड क्लियर करेंगे, कांग्रेस जो NHRC के पास गई है, क्या आपको लगता है इंटेंशन बिल्कुल साफ है, जाना चाहिए था, देर से उठाया गया कदम है? धर्मवीर चौधरी पहले आप बोल लीजिए, फिर संजीव जी के पास जाऊंगी।
श्वेता जी, अभी भाई हमारे कांग्रेस के बोल रहे थे, तो मैं इनसे आपके माध्यम से जान, जानना चाहता हूं कि क्या Priyanka Gandhi जी जो अलवर राजस्थान में मासूम बच्चे मर गए थे, सैकड़ों बच्चे, उसके लिए भी किसी आयोग से मिली या कोई आयोग बनाया या कोई निष्पक्ष जांच उन्होंने करने का वादा उन मासूम परिवारों से किया जिनके बच्चे वहां पर जो है मर गए इनकी सरकार में? ये कोरी राजनीति, ये
मैं सवाल का जवाब दे दूं या बाद में?
नहीं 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 नहीं, पहले रिएक्शंस ले लूं
कोरी, ये
अच्छा बाद में।
सर।
कोरी राजनीति ये लोग कर रहे हैं। अब इनको एक महीने बाद याद आ रही है और ये बीजेपी और कांग्रेस के चरित्र को आपको श्वेता जी जानना पड़ेगा, इस देश को जानना पड़ेगा कि एक पार्टी देश की आज़ादी के समय धर्म के आधार पर देश का बंटवारा करती है और दूसरी पार्टी जो आज सत्ता में है वही सांप्रदायिकता के आधार पर देश को धर्म के आधार पर बांटना चाहते हैं। ये बीजेपी और कांग्रेस के लोग इस देश में पूंजीवादी और उस उस सांप्रदायिकवादी सोच के पोषक हैं।
आप ये बताइए धर, धर्मवीर चौधरी, आप ये बताइए क्या इस तरह का आप मानते हैं कि हाँ इस तरह की बर्बरता हुई थी और जाना चाहिए था मानवाधिकार आयोग के पास?
नहीं नहीं, बर्बरता हुई है तो आज इनको क्यों याद आ रही है?
बस सियासत हो रही है,
एक मतलब बर्बरता में तो 20-22 लोग मारे गए,
तो क्या हमें क्या हमें नहीं
सियासत हो रही है।
20-22
जाना चाहिए?
संजीव चौधरी
लोग मारे गए
आप मेरी बात का
चलिए चलिए
और और जो है
जवाब दें,
छोटा छोटा रिएक्शन
ये ये
क्या हमें नहीं
ले लूं,
राजनीति
जाना चाहिए?
मौका दूंगी, मौका
ये
क्या हमें नहीं जाना
दूंगी।
राजनीति
चाहिए?
संजीव चौधरी
राजनीति का ये
ना, आपने सवाल
चलिए चलिए,
सिर्फ़ राजनीति
किया,
संजीव
करना चाहते हैं,
क्या हमें
चौधरी,
ये सिर्फ़ राजनीति करना चाहते
नहीं जाना चाहिए? हमें जाना
संजीव चौधरी,
हैं।
चाहिए।
एक महीने बाद इनको याद आ रही है।
संजीव चौधरी, बस बस बस, छोटा छोटा रिएक्शन ले लूं सर, फिर आऊंगी, काउंटर अटैक करने का पूरा मौका दूंगी।
आपको तो आज भी याद नहीं आई, क्योंकि आप तो उत्तर प्रदेश से
संजीव चौधरी स्टैंड क्लियर कीजिए।
बहुजन समाज पार्टी का, बहुजन
आते हो। आप, आपका तो कोई जनाधार ही नहीं है।
हो गया धर्मवीर
समाज पार्टी का
आप उत्तर प्रदेश तक ही सीमित हो,
चौधरी, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया,
प्रतिनिधिमंडल तुरंत उन पीड़ित
आपका जनाधार उत्तर प्रदेश तक ही है,
हो गया धर्मवीर चौधरी,
परिवारों के पास में
आपको आगे आना चाहिए था।
चलिए हो गया, आपने स्टैंड क्लियर कर दिया, अब आगे आगे मौका दूंगी।
गया था। हमारे माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी तुरंत उन पीड़ित परिवारों से मिले थे, एक महीने बाद नहीं मिले।
संजीव चौधरी प्लीज, संजीव चौधरी प्लीज, आप अपना स्टैंड क्लियर कीजिए, क्या लगता है?
अब ये लोग चुप हो जाए तभी तो हम बोले।
जी हाँ, कंटिन्यू।
देखिए, उत्तर प्रदेश के अंदर ही नहीं, पूरे देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी खुद ही दंगे करा रही है, खुद ही धर्म के नाम पे सभी लोगों को बांट रही है ताकि इन्हें रोजगार ना देना पड़े, क्योंकि ये सब चीज़ में विफल हो चुकी है। कोई भी काम करने को ये तैयार नहीं है भारतीय जनता पार्टी। पूरे देश के हालात बिल्कुल ऐसे कर दिए।
यूपी की बात कर लें आज सर।
मैं यूपी की ही बात कर रहा हूँ, यूपी भी देश में ही आता है।
नहीं नहीं, आज यूपी के, क्योंकि आप स्टैंड क्लियर कीजिए, जाना चाहिए था कांग्रेस, आज कांग्रेस ने जो स्टेप लिया, हाँ तो उस पर आइए,
मैंने कहा यूपी भी देश, यूपी से ही शुरुआत करी थी मैंने। उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता, वो मैं बताने जा रहा हूं आपको, उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने आज तक विपक्ष में या अब सरकार में भी ये लोग हैं, सबसे ज्यादा इनका हाथ होता है, इन्हीं के ही आदमी दंगा कराते हैं, क्योंकि बिना दंगे के ये सरकार बना ही नहीं सकते। धर्म के नाम पे सरकार बनाते हैं, किसी को रोजगार देने में ये सक्षम नहीं है, शिक्षा की व्यवस्था करने में सक्षम नहीं है, किसानों की व्यवस्था करने में ये सक्षम नहीं है, विकास तो इन्होंने किया ही नहीं है, कोई भी कहीं सड़क नहीं बनाई, कोई नया पुल काम नहीं किया।
ठीक है, तो जाना सही है नहीं है,
रही बात, रही बात कांग्रेस की, देखिए जब कांग्रेस या कोई भी पार्टी या कोई भी इस देश का नुमाइंदा या सदस्य 130 करोड़ में से कोई भी अगर जाके कोई मांग कर रहा है तो उस पर संज्ञान लेना चाहिए सरकार को, और उस पर, उस पर निष्पक्ष जांच की बात आ रही है तो निष्पक्ष जांच करनी चाहिए। परेशानी क्या है, क्यों, क्यों दिक्कत आ रही है, क्यों ये देखिए ये, ये क्यों, देखिए क्यों हवाला इस बात का दिया जा रहा है कि देरी हो गई।
मतलब आपको सियासत नजर नहीं आ रही है ना, आपको इसमें सियासत नजर नहीं आ रही है ना कि कांग्रेस कोई सियासत नहीं, जाना चाहिए था। स्टैंड क्लियर कीजिए ना संजीव जी, गोल गोल क्यों घुमा रहे बात को, स्टैंड क्लियर कीजिए ना।
मैं कह रहा हूं देरी ही हुई, देरी हुई तो उसमें जांच करनी चाहिए, जांच में क्या दिक्कत आ रही है, करो जांच, और जो दोषी है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी श्वेता जी किसी को, किसी को जेल नहीं भेजेगी, ये सिर्फ कहती रहेगी जांच चल रही है, ना ये अपनों को भेजेगी ना किसी को करने वालों को, क्योंकि दंगे इन्होंने ही कराए
नहीं, जांच करनी चाहिए। कांग्रेस ने जो स्टैंड लिया आप सपोर्ट कर रहे हैं, आप सपोर्ट में है ना, कांग्रेस के स्टेप के सपोर्ट में है संजीव जी, बस इतना सा सवाल है, कांग्रेस के स्टेप के सपोर्ट में है।
जी। देखिए मैं कांग्रेस से सहमत नहीं हूं, मैं उस हर आदमी से सहमत हूं जो मांग कर रहा है जांच की। मेरा कांग्रेस से सवाल नहीं है, कांग्रेस का नाम मेरे सामने मत लीजिए।
सर मुझे जो मुझे मुझे जो जवाब चाहिए था वो मुझे मिल गया। मुझे जो जवाब चाहिए था, देखिए ये सियासत हो रही है कि नहीं हो रही है, देखिए मुद्दा सही हो सकता है, लेकिन आप तमाम पार्टियां कैसे सियासत करती है, बस यही मुझे दिखाना था।
मैं उस हर आदमी से सहमत, मैं उस हर आदमी से सहमत हूं जिसने जांच की मांग की है। जांच होनी चाहिए, दोषी जेल जाना चाहिए, निर्दोष ना फंसे। ये उत्तर प्रदेश की सरकार केवल समाजवादियों को,
आप कांग्रेस, आप बोलते हैं मैं कांग्रेस से सहमत नहीं हूं, फिर साथ भी देते हैं, अरे सभी सियासत ही कर रहे हैं।
मैंने कहा कोई भी आदमी, कोई भी जो भी जा रहा, देखिए सियासत नहीं है, जो जा रहा है उसकी जांच, जांच होनी चाहिए, मैं मना कब कर रहा हूं, लेकिन कांग्रेस का नाम मत लीजिए ना, जो जा रहा है उसकी जांच होनी चाहिए।
ऋषि मिश्रा, ऋषि मिश्रा फिर जा, जो जा रहा है, फिर सर ये गोल गोल आप तो मुझसे सर शब्दों में आप मुझसे नहीं जीत पाएंगे।
जो भी जा रहा है, कांग्रेस जा रही है, कल को कोई और भी जा सकता, कल को कोई और भी जा सकता है, कल को कोई और भी जा सकता है, कल कोई और भी जा सकता है, लेकिन ये भारतीय जनता पार्टी के बहुत ही झूठे लोग जो इस देश को आखिर ये मैं कह रहा हूं, ये ये इस देश, इन
देखिए आप शब्दों में मुझसे नहीं जीत पाएंगे, एक लाइन में आप बताइए, स्टैंड क्लियर कीजिए सपा का। को, कोई कोई नहीं गया ना सर, कांग्रेस गई। चलिए ऋषि मिश्रा, ये देख रहे हैं किस तरीके से गोल गोल बातें घुमाई जा रही हैं।
देखिए मैं इन चुप हो जाए उसके बाद।
भारतीय जनता पार्टी के लोगों से पूछ ले, चाहते क्या इस देश से, इसको जलाना चाहते हैं, कितने कितना इस देश को जलाएंगे।
संजीव जी पूछने का मौका दूंगी मैं, एक, एक स्टेटमेंट सबसे ले लूं, मैं एक स्टेटमेंट सबसे ले लूं। ऋषि मिश्रा, क्या लगता है कि इतने दिनों के बाद, देखिए जब भी कोई स्टेप लिया जाता है वो स्टेप सही हो गलत हो वो तो आने वाला वक्त बताएगा। अब आप चले गए हैं आयोग के पास, आयोग डिसाइड करेगा कि क्या कुछ क्या सही है गलत है, लेकिन ये दिसंबर की घटना हुई, उस वक्त हमने Priyanka Gandhi को देखा कितनी एक्टिव थी, सब जगह जाके मिल रही थी, धारा 144 लागू होने के बावजूद किस तरीके से गाड़ी से उतरती हैं, स्कूटी पे जाती हैं, यहां से जाती हैं वहां से जाती हैं, पुलिस ने धक्का दिया एंड ऑल। उसके बाद आज मतलब सोमवार के दिन आप देखिए इतना लंबा गैप, तब तो सवाल उठेंगे कि क्या है मुद्दा, कहीं सियासत तो नहीं है कि सियासत करना है इसीलिए करना है, 2022 टारगेट है,
देखिए कांग्रेस एक सियासतदान पार्टी है तो सियासत तो करेगी, इसमें कोई गलत आप गरे नहीं नहीं गरे मुर्दे कैसे?
तो गड़े मुर्दे उखाड़ रही है ना सर।
मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, और वैसे जितने भी सियासतदान हैं वो अपने अपने पक्ष रखेंगे। मुजफ्फरनगर के मोहम्मद फारूक, मोहम्मद फारूक जो सेवा योजना में क्लर्क थे, और जिस दिन ये जिस दिन उनकी गिरफ्तारी हुई वह सुबह ग्यारह दस बजे से लेकर शाम छः बजे तक अपने कार्यालय में थे, और उनको इसलिए गिरफ्तार किया गया कि ये CAA प्रोटेस्ट में शामिल थे। तो मैं माननीय योगी जी और बीजेपी शासित उत्तर प्रदेश सरकार से पूछना चाहता हूं कि मोहम्मद फारूक जो एक गवर्नमेंट क्लर्क है, वो ऑन ड्यूटी था, 10 से 6 ऑन ड्यूटी था, उसके साथ इस प्रकार का बर्बरता क्यों किया गया? 11 दिन उसको जेल में रखा गया। उस, उसके, उसके घर जब पुलिस जाती है तो उसके घर में तोड़फोड़ करती है। मैं पूछता हूं योगी जी से, मोहम्मद फारूक इसी देश का नागरिक है या पाकिस्तान का नागरिक है? जिस प्रकार से आपने बिहेव किया, 11 दिन आप उनके लौटाएंगे, 11 दिन के बाद कोर्ट ने उन्हें, उन्हें बरी किया, वो आज घर पे हैं। लेकिन मेरा ये सवाल है कि CAA प्रोटेस्ट शांतिपूर्वक CAA प्रोटेस्ट करना लोकतांत्रिक अधिकार है। यदि कोई CAA का शांति, शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट कर रहा है तो सरकार क्यों घर, घर मतलब परेशान है? दूसरा मेरा सवाल यह है कि निर्दोषों को सिर्फ वो क्यों मुसलमान है उसको आप जेल में ठूस देंगे बिना सबूत के, बिना जांच के, ये कहाँ का न्याय है? ये योगी सरकार को जवाब देना चाहिए। जहां तक प्रियंका गांधी और कांग्रेस की बात है तो कांग्रेस के पास कुछ सबूत ऐसे हाथ लगे हैं, वो उन्होंने वहां पे उनको दिया है, लगेगा सही है तो आगे कार्रवाई होगी।
बिल्कुल, ये ज...
इसमें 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 हैरान और परेशान होने की कौन सी बात है?
चलिए, मतलब कि अगर सबूत हाथ में आए हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आवाज उठानी चाहिए, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि जी नहीं नहीं, मोहम्मद फारूक का तो जवाब अनिल गोयल देंगे।
मैं सबूत के, मैं मोहम्मद फारूक का एग्जाम्पल दिया हूं आपको।
पवन सोम, आप कितना इत्तेफाक रहते हैं ऋषि मिश्रा जी ने जो बातें कही कि मोहम्मद फारूक जैसे और भी लोग हैं जो कई बार दंगा जब दंगा होता है या कई बार पुलिस या कार्रवाई होती है तो कई बार ऐसे इनोसेंट लोग भी फंसते हैं, तो उनके लिए भी सरकार की ड्यूटी बनती है कि आप देखें और आपके उस समय जो कमांड्स दिए जाएं तो निर्दोष कहीं से परेशान ना हो, ये होना चाहिए। लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके से बात उठ रही है कि कांग्रेस अब जाती है कि सबूत कुछ मिले हैं हाथ में, क्या सिर्फ यही वजह है या फिर मुद्दा ठंडा पड़ गया है और कहीं ना कहीं भाई हम सियासत के पार्टी हैं, हम पॉलिटिकल पार्टी, हमें तो सियासत करनी है इसीलिए हमें करनी है, और CAA का विरोध पूरे देश में जिस तरीके से हो रहा है तो ये मुद्दा दबना नहीं चाहिए, यूपी में ये मुद्दा छाया रहे, इसीलिए हम पहुंच जाते हैं मानवाधिकार आयोग। क्या कहना आपका?
इसमें श्वेता जी हम लोग देखेंगे कि जिस तरह से कांग्रेस ने, क्योंकि सारा का सारा जो मुद्दा CAA का था, जितनी प्रोटेस्ट थी, ऑलमोस्ट सारी प्रोटेस्ट जो है वो अब लगभग शांत हो गई है और अब शाहीन बाग में या कोई एक दो जगह लेकर के देश में जहां पर इस तरह की प्रोटेस्ट अभी चल रही है। अब कांग्रेस के पास ऐसे बहुत सारे मुद्दे नहीं हैं कि जिन मुद्दों के आधार पर वो देश की राजनीति में कुछ बड़ा कर सके। तो जो सरकार के जो जितने भी फैसले अभी तक हुए हैं इन सबको लेकर के, उन सभी में कुछ ना कुछ इस तरह की खामियां रही हैं, इसमें कोई डाउट debate नहीं है। लेकिन कांग्रेस के पास हकीकत में कोई मुद्दा नहीं था, इसी वजह से वो मानवाधिकार चले गए हैं। लेकिन हाँ, अगर पुलिस की कार्रवाई में अगर कोई मानवाधिकार का हनन हुआ है तो ये देखना भी सरकारों का कार्य होता है कि क्या वहां पर कोई ऐसा कार्य हुआ था, कोई व्यक्ति ऐसा गिरफ्तार हुआ था जो निर्दोष था उस वक्त। जैसे कि अभी भाई साहब ने बताया, ऋषि भाई साहब ने, कि वहां पर वो जो एक बंदा था वो डिटेन
मोहम्मद फारूक
मोहम्मद फारूक।
कर लिया जाता है फारूक, और उसके बाद में उनको ग्यारह दिन के बाद में कोर्ट छोड़ देता है। लेकिन ये भी एक ट्रायल का पक्ष है, कई बार सबूत ना होने की वजह से भी उनको छोड़ दिया जाता है। तो ये एक हमेशा जांच का विषय रहेगा। लेकिन ये बात मैं जरूर कहना चाहूंगा कि मानवा मानवाधिकार मानव मानवा
तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय का क्या सबूत देंगे? वो ऑन ड्यूटी है, दस बजे से लेकर शाम छह बजे जो आदमी ऑन ड्यूटी है वो क्या सबूत देगा? उससे बड़ा क्या सबूत हो सकता है?
नहीं नहीं नहीं, ये
नहीं नहीं, मैं ये कहना मैं इसको मैं क्लियरिटी ये करना चाहता हूं कि कई बार दंगों के दौरान में इस तरह की एफआईआर दर्ज हो जाती है, लेकिन बाद में जब वो जांच होती है तो वो उसमें बाहर हो जाते हैं।
जो आदमी मर चुका है उसके विरुद्ध एफआईआर है। नाकामी है ना उत्तर प्रदेश सरकार की।
तो ये तो एक जांच का विषय कहा जा सकता है, लेकिन कांग्रेस के पास ऐसे बहुत बड़े कोई मुद्दे नहीं थे, इस वजह से ये मुद्दे उठाए जा रहे हैं।
प्रे, प्रेम कुमार, प्रेम कुमार जी, आपको क्या लगता है कांग्रेस के पास मुद्दे नहीं थे या फिर अगर मुद्दा अगर ये भी एक मुद्दा है, कुछ सबूत हाथ लगे हैं तो उठाने में क्या है, लोकतंत्र है, आप बात उठा सकते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई? प्रेम कुमार जी।
चलिए श्वेता जी, मान लीजिए कि कांग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं था, किसी के पास कोई मुद्दा नहीं था, लेकिन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पास जाना कोई गुनाह है क्या? राष्ट्रीय मानवाधिकार है किस लिए? मानव अधिकार पर उठ रहे सवालों को एड्रेस करने के लिए ही है। और जो उत्तर प्रदेश के जिस मामले को लेकर के कांग्रेस पार्टी गई है, उस मामले में देखिए कितने बड़े, बड़ी हैरानी की बात है। पुलिस कह रही कि हमने गोली नहीं चलाई और तेईस लोग मारे गए उत्तर प्रदेश में। तो किसने मारा? तेईस लोग को किसने मारा? ये कोई छोटा सवाल है क्या?
आठ साल का एक बच्चा भी शामिल है,
एक आदमी का सवाल नहीं, तेईस तेईस लोग मारे गए हैं।
आठ साल का एक छोटा बच्चा भी है उसमें शामिल है।
और बिल्कुल पुलिस कह रही गोली चली ही नहीं। हालाँकि पुलिस के वर्जन्स में भी डिफरेंसेस हैं। एक पुलिस अधिकारी कहते हैं गोली नहीं चली, एक ने एक ने कहा कि हम हवाई फायरिंग हुई, और फिर वैसे वीडियोस भी आए जिसमें पुलिस गोली चला रही है। तो ये विरोधाभास के बीच तेईस जाने गई हैं, इसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा? आज तक एक एफआईआर तक दर्ज नहीं हुई है। तो इस मामले में अगर कोई मानवाधिकार आयोग के पास जा रहा है, इसका मतलब व्यवस्था से पूरी तरह से निराशा की स्थिति पैदा हो गई है। कहीं से कोई स्टेप्स नहीं लिया गया, न स्टेट गवर्नमेंट की तरफ़ से। और एक महीने बाद आप बोल रहे हैं कि लेट से गए, एक महीने तक एफआईआर दर्ज नहीं हुई, इस पर गौर कीजिए। अरे इस दौरान तो Priyanka Gandhi घायलों से मिलने तो गई थी, उस समय भी कहा गया कि घायलों से मिलने न जाकर के वो सियासत कर रही। अरे दूसरे लोग भी कर लेते सियासत, क्यों नहीं गए घायलों के पास मिलने के लिए? ये तो सत्ताधारी दल का भी कर्तव्य था, दूसरे दलों का भी कर्तव्य था, उनको भी जाना चाहिए था। मेरा कहने का मतलब यह है कि जब कोई जेन्युइन स्टेप्स उठाए जाते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार के पास जाना एक जेन्युइन स्टेप है, तो इसमें सियासत और दूसरे तमाम तरह के प्रश्नों पर हम चर्चा करें, लेकिन उस मूल बात पर चर्चा न करें कि तेईस लोग मारे गए तो उसका गुनाहगार कौन है। यह प्रमुख सवाल है।
चलिए, तो तेईस लोग मारे गए, गुनहगार कौन? अनिल गोयल मैं आपके पास आती, लेकिन retired IPS officer OP Sagar हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर स्वागत है आपका। आ, क्योंकि सवाल पुलिस के कार्यशैली पर उठ रहे हैं कि स्टेटमेंट में भी सर देखने को मिला कि एक बार कहा जा रहा है पुलिस ने गोली नहीं चलाई, फिर कहा जा रहा है कि फायरिंग, हवाई फायरिंग की गई थी, तेईस लोगों की मौत होती है यूपी में जो हिंसा हुई CAA के दौरान, तो ऐसे में पुलिस की कार्यशैली पर प्रश्न उठ रहे हैं। क्या कहेंगे सर, किस तरह के जब इस तरह की स्थिति उत्पन्न होती है तो एक तो निर्देश दिए जाते हैं, लेकिन ग्राउंड पर जब आप लोग मौजूद होते हैं उस वक्त किस तरीके से निपटना है, कई बार चीजें होती हैं बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन सामने आ जाती है, कैसे पक्ष रखेंगे सर? सीधे तौर पर पुलिस की पूरी की पूरी कार्यशैली पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
देखिए, पुलिस तो जो वहाँ मौके पे जिस तरीके के हालात होते हैं उसके आधार पर कार्रवाई करती है। ये कहना गलत है कि कहीं ऊपर से निर्देश, कितने भी ऊपर से निर्देश हो, जो मौके की रियलिटी है वो बिल्कुल डिफरेंट रहती है। इसलिए ये कहना कि कहीं ऊपर से निर्देश पाके मार देते हैं या जो भी एक्शन लेते हैं, ऐसा नहीं है। एक्शन लिया जाता है जो भी वहाँ पर परिस्थितियाँ होती हैं, जिस प्रकार की भीड़ होती है उस भीड़ को नियंत्रण करने के लिए जो भी आवश्यक बल प्रयोग होता है वो भी करना पड़ता है। समझाने बुझाने का काम भी किया जाता है उससे पहले। उससे अगर मान जाते हैं तो ठीक है, उनका ज्ञापन वगैरह लेके भी कार्रवाई हो जाती है। अमूमन ऐसा हुआ है, लेकिन कुछ परिस्थितियों में ये भी बात सही है कि पुलिस एक्सेसिवली काम कर देती है, उसको थोड़ा संतुलन में बनाए रखना चाहिए, एकदम कोई एक्शन नहीं लेना चाहिए। कई जगह देखा गया है कि कुछ उनको पूर्वाग्रह से ग्रसित हैं क्या, कभी-कभी जाके एकदम लाठीचार्ज कर दिया, पानी चला दिया, कहीं कहीं तो गोली चलाने की नौबत भी आ जाती है। तो वो संयम के साथ में, और फिर इसमें तो ये सिखलाई है, मॉब कंट्रोल कैसे करना है, तो पूरी रॉयल ड्रिल है, उस ड्रिल के आधार पर उनको कार्रवाई करनी चाहिए। अगर कहीं पर ऐसी कोई कमी रह जाती है जिसमें उन्होंने ओवर एक्शन कर दिया है, तो ऐसे में जांच आयोग बैठता है, जांच कमी नहीं हो सीनियर ऑफिसर्स के जो जांच
लेकिन यूपी के केस में तो ऐसा कुछ नहीं हुआ ना सर, तो इसीलिए तो सवाल तो उठेंगे ना कि कोई अभी तक ऐसा तो नहीं हुआ कि कोई जांच बैठे और पुलिस की कार्यशैली की समीक्षा की जाए कि किस तरह से दंगे से निपटने के लिए आपने क्या-क्या कदम उठाए, क्योंकि जिस वक्त जो ऑफिसर ग्राउंड पर रहता है कई बार उसकी मनोदशा कुछ होती है।
नहीं, ऐसा नहीं है जहां पर
आप वहां हर वक्त अपने बड़े अधिकारियों के निर्देश पर नहीं रहते हैं। आप, आपको लगा कि लाठीचार्ज करने की सिचुएशन थी और आपने कर दी, अब वो कितनी आपने कैसे टैकल किया ये आपकी कार्यशैली पर डिपेंड करता है। तो जांच आयोग तो ऐसा कुछ बैठा नहीं, तो कांग्रेस अगर जाके कह रही है कि शक के घेरे में है UP Police की कार्रवाई, तो फिर तो कुछ डाउट है ना सर।
ये नहीं नहीं बिल्कुल अगर ऐसी जगह देखिए कहीं भी शिकायत हो सकती है, तो मैं NHRC के लिए ही नहीं कह सकता हूँ, स्टेट में भी ह्यूमन राइट्स कमीशन है। इसके अलावा स्टेट जहाँ पर घटना हुई है उस ज़िले के जो सीनियर ऑफिसर्स हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, एसएसपी हैं, उनको अगर शिकायत की जाएगी और अगर शिकायत उनको जेन्युइन लगेगी तो वो भी जांच कराएंगे। किस लेवल के अधिकारी, जहाँ पे जिन जो एरिंग ऑफिसर हैं, गलती करने वाले अधिकारी जिस रैंक के हैं उससे एक रैंक सुपीरियर, उससे दो रैंक सुपीरियर, उन अधिकारियों से जांच कराने के प्रथा रही है। और अभी भी अगर कहीं कोई भी
तो विश्वास तो नहीं है ना सर, ये ये प्रोसेस तो फॉलो कांग्रेस पार्टी ने नहीं किया ना कि अगर पुलिस की कार्यशैली पर उन, उनके सवाल हैं तो वो वहां जो जो प्रोसेस आप बता रहे हैं कि आप बोल सकते हैं, आप शिकायत दे सकते हैं, आप ज्ञापन दे सकते हैं, वो तो सीधे पहुंच गए NHRC, इसीलिए अब सवाल खड़े हो रहे हैं।
नहीं नहीं कभी कभी हो जाता है ऐसा।
आती हूँ अनिल,
देखिए आदमी जहां उनको कन्वीनियंट लगता है और लगता है कि बहुत बड़े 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 स्तर पे कार्रवाई हो जाएगी, इसलिए ये।
विश्वास ही नहीं है ना सर, विश्वास ही नहीं है कि बड़े अधिकारी भी सुनवाई करेंगे। अनिल गोयल जी, अनिल गो, चल अनिल गोयल जी, ज्यादा सवाल तो आपसे है सर।
पूरी की पूरी ज़िम्मेदारी आपकी थी कि किस तरीके से दंगों से निपटना है, पुलिस की कार्यशैली क्या होना चाहिए और किस तरीके से जो निर्दोष अगर लोग हैं, जो शांति प्रदर्शन कर रहे हैं, उन्हें नहीं करना चाहिए। अभी एक डॉक्टर फारूक मोहम्मद फारूक का केस बताया सर ने, क्या कहेंगे सर, वाकई में 11 दिन लौटा पाएँगे? और केवल एक केस नहीं सर, ऐसे कई बार होते हैं, ऐसे कई निर्दोष लोग और ऐसे भी लोग उसमें शामिल थे सर। ये वीडियोस भी हमने चलाए हैं कि जिसकी डेथ हो गई है और आपने कुर्की जब्ती के सरकार की तरफ से चीजें दे दी गई हैं कि आप दंगे में शामिल थे। ये इतनी बड़ी मिस्टेक कैसे हो गई?
श्वेता जी, मेरा तो एक मानना है कि जितने लोग यहाँ बैठे हैं, हम सबको एक बात पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि हमारी किसी भी बात से और कोई भी राजनीतिक किसी उपद्रवी को समर्थन नहीं मिलना चाहिए। पुलिस तो बेचारी हमेशा सर पहले श्वेता जी पहले मत,
कौन डिसाइड करेगा कौन उपद्रवी है कौन नहीं?
ये लोग करेंगे सब के बांटने के काम।
पुलिस तो पुलिस तो बेचारी सही मायनों में बलि का बकरा बनी रहती है, एक्शन करे तो भी और एक्शन ना करे तो भी, वो तो दोनों तरफ से कटघरे में खड़ी रहती है और उस कटघरे का सारा खमियाजा पुलिस को उठाना पड़ता है।
गोयल साहब, बलि का बकरा नहीं, ऐसे शब्दों का प्रयोग ना करें।
अरे सुन तो ले, आ, आप आप आ, आप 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 देखो मेरी बात मेरी बात सुने, आप बीच में ना बोलें अजय जी, आप बीच में ना बोलें, जब मैं आप बोल रहे हैं हम नहीं बोले थे, आप बिल्कुल बीच में ना बोलें।
पुलिस का सम्मान करें, पुलिस का सम्मान करें। बलि का बकरा क्या होता है? ऐसे शब्दों का प्रयोग ना करें आप।
और दूसरी बात, जिस कांग्रेस की बात कर रहे हो, वो कांग्रेस उसके स्टेट में राजस्थान में सौ सौ बच्चे मर जाते हैं, उसके उसको, उसको कोई चिंता नहीं है।
उत्तर प्रदेश में, उत्तर
आप अरे भैया,
गोरखपुर में भी मर गए थे
प्रदेश गोरखपुर में क्या हुआ था?
अरे सुनो,
गोरखपुर में,
गोयल साहब,
आप बीच में क्यों बोल
अरे अरविंद
गोरखपुर
रहे हो?
जी मत
में भी बच्चे मर गए थे।
अरे बीच में क्यों बोल रहे हो?
छेड़ो, आप फंस जाओगे, मत छेड़ो,
अरे भैया आप बीच
आप शर्म करो
आप
में क्यों बोल रहे हो?
जरा, शर्म।
आप, आप फंस जाओगे।
शर्म तो आप करो भैया, आप सुन ही नहीं सकते, आपको सुनने की आदत नहीं है।
गोरखपुर में भी बच्चे मर गए थे, ऑक्सीजन नहीं थी वहाँ पे।
आप तो इसी तुम्हारे ना सुनने की आदत से कांग्रेस किसी की नहीं सुनी, ना उनने जनता की सुनी, ना अपने कार्यकर्ताओं की सुनी, सिर्फ परिवारवाद परिवारवाद चला करके परिवारवाद चला करके आज हालत तुम्हारी ये है कि जनता आपको नकार चुकी है, जनता आपको नकार चुकी है।
अब आप नहीं सुन रहे हो तो अब हालत यही आपकी होने वाली है। ये जनता जनार्दन है देश की।
और इसलिए जब मैं, मेरा मेरा सिर्फ एक बात सर, सर मैं, मैं जो बात कह रहा हूँ सर, आप मुझे, आप मुझे श्वेता जी,
अरे उनको नकार चुकी है, आपको तो पक्ष में बिठाया है ना अनिल जी, ये क्या बात हुई? आपको आपको पक्ष, आपको
ये सीट पे बैठ के अन्याय
श्वेता जी
सत्ता मिली है।
करेंगे, अन्याय
नहीं आप
अन्याय नहीं करेंगे,
करेंगे ये।
मुझे ये बताइए,
आ, आप,
इनका काम है अन्याय करना,
मुझे आप बताइए उपद्रवी
आप जो है उपद्रवियों का समर्थन
इनका काम है अन्याय
कौन है,
करेंगे,
करना।
गोयल साहब, ये राम
उपद्रवी कौन
आप उपद्रवियों का
राज्य है या रावण
है,
समर्थन करेंगे,
राज्य?
निर्दोष कौन है, ये कैसे डिसाइड करेंगे?
आप आतंकवादियों का समर्थन करेंगे,
नहीं नहीं
मुँह में राम बगल
आप,
आप मुझे एक
में छुरी,
आप आतंकवादियों का
सिचुएशन समझाइए ना अनिल जी।
मुँह में राम बगल में छुरी आपके।
समर्थन करेंगे, आप हिंदू आतंकवाद का नारा गढ़ेंगे, आप हिंदू आतंकवाद का नारा गढ़ेंगे वो भी ठीक है, आप आतंकवादी समर्थन करेंगे वो भी ठीक है।
नहीं आप मुझे एक सिचुएशन, मुझे एक सिचुएशन समझाइए, उपद्रवी कौन है, उपद्रवी कौन है?
आप शाहीन बाग के अंदर श्वेता जी, श्वेता जी, श्वेता जी, श्वेता
एक मिनट सर, एक मिनट, उपद्रवी कौन है आप कैसे डिसाइड करेंगे सर? कैसे?
अरे श्वेता जी, ये
नहीं आपका कोई पैमाना बताइए तो।
अब श्वेता जी सुन तो लें जी।
आरएसएस और बीजेपी के लोग ही उपद्रवी हैं, यही दंगा कराते हैं, इनका मूल पैसा ही दंगा है।
अरे भैया आप सुनने की आदत नहीं है, आपको सुनने की आदत नहीं है, आपको सुनने की आदत नहीं है।
ये मौतों पर राजनीति करते हैं, चाहे ये सेना
अरे भैया, अरे
जवाब दे रहे, जवाब दे रहे,
की मौतें हो, चाहे
श्रीमान जी, श्रीमान जी
जवाब दे रहे धर्मवीर जी,
आम जनता की मौतें हो,
आपकी बात सुने।
जवाब तो सुन लीजिए,
अरे धर्मवीर जी,
इनका तो इनका तो धर्म ही है।
जवाब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए।
धर्मवीर जी आपका धर्म यह है कि एसपी वाले पीटते उनकी गोदी में जाकर बैठ जाते हो। एसपी वाले जो वो आपको कांड याद होगा, जो आपको कांड याद होगा, नहीं जो आपको कांड याद होगा, अरे बोल नहीं, मैं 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 जो बात कर रहा हूँ, आप सुन, मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ, मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, देखिए गोयल साहब, ऐसे आरोप मत लगाइए और नहीं तो फिर मुझे बोलना पड़ेगा। आप नाम लेकर आरोप मत लगाइए। आपका उत्तर प्रदेश, देखिए आपसे सवाल किया गया उत्तर प्रदेश में, आप पूरे देश में मत भागिए। आप उत्तर प्रदेश में बताइए, तेईस
पच्चीस आदमी मर गए,
मायावती को गेस्ट हाउस कांड, गेस्ट
लोगों की जान गई है, मुझे बोलना
पच्चीस लोग मर
हाउस
पड़ उन
मर गए
गेस्ट हाउस का
तेईस उन
उसका जिम्मेदार कौन है?
guest
तेईस लोगों की जान
गोयल साहब
house guest
गई, अभी तक मुकदमा दर्ज क्यों नहीं है ये
बताइए।
guest house कांड
जनता जनता
बताइए आप।
गेस्ट हाउस कांड जो हुआ था
पूछ रही है ये
दूसरी बात मत कीजिए,
गेस्ट हाउस क्यों?
काला कानून
आप मुकदमे की बात
यूपी
वापस सरकार कब
कीजिए,
के यूपी के अंदर
लेगी?
आप मुकदमे की बात कीजिए,
हुआ था। यूपी के गेस्ट हाउस कांड का बताओ।
पच्चीस आदमी मर गए इसमें
आप मुकदमे की बात कीजिए।
अरे वहाँ भी बीजेपी वाले ने एक महिला को बचाई, दलित महिला को बचाने के लिए।
तेईस तेईस लोगों के, तेईस लोगों की ते, उसे छोड़ दीजिए, आप उन तेईस लोगों के बारे में बताइए,
एसपी वाले दलित महिला को मारने के लिए जाते हैं और बीजेपी दलित महिला को बचाने के लिए आती है। आज उसके फेवर
ये
आप
में बोल रहे हैं।
मौतें
अरे
तेईस लोगों के बारे में बताइए,
कैसे हुई अनिल जी?
इतनी इतना सत्ता लोलुपता मत बनो,
उन तेईस
अनिल जी, अनिल जी, एक मिनट, एक मिनट,
इतने सत्ता
गोयल
एक
लोलुपता मत बनो,
साहब
मिनट, एक मिनट।
बता ही नहीं पाओगे।
गोयल साहब,
आप इतने सत्ता लोलुपता मत बनो।
क्या कोई जांच, क्या कोई जांच बैठी है?
आप बात सुनने के लिए तैयार।
क्या कोई जांच बैठी है? क्या जिस तरीके से मुख्यमंत्री ने स्टेप लिया था कि मैं बहुत सख्ती से निपटूंगा, जो भी उपद्रवी होंगे उनकी कुर्की जब्ती की जाएगी, जिस तरीके से वो सामने आए थे, तो क्या उन्होंने दूसरा पक्ष भी देखा था कि अगर कोई गलती हुई है, जो इस ऐसे जब भी मौके होते हैं तो हो जाती है, तो इसके लिए भी कोई जांच बैठेगी, कोई कमेटी बैठी, कोई जांच बैठी, ताकि हम माने कि हाँ निष्पक्ष जांच होगी?
श्वेता जी ये सुन,
अनिल जी,
श्वेता जी, श्वेता जी अगर ये सुनने को तैयार हैं जब तो हम कहेंगे। देखो मेरी बात जो मैंने बड़ा स्पष्ट कहा है कि जो उपद्रव करेंगे उनकी संपत्ति कुर्क करके और उनको जो जान माल की हानि हुई है उसको भरपाई करे जाएंगे। इसका सीधा है कि हम उपद्रव बर्दाश्त नहीं करेंगे। और
आप लोगों ने भारतीय जनता पार्टी
अरे
अब आप बीच में क्यों बोल
के,
तेईस लोग
रहे हो? आप बीच में क्यों बोल रहे हो?
भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने जो
तेईस लोगों की मृत्यु
आप बीच में
पीछे उपद्रव
हो गई, उसका
बोल रहे हो?
किया था, जो
जवाब दीजिए ना।
अरे अरे आप, आपने तो
दंगे कराए थे, पहले आप, पहले आप तो भर दो अपनी,
तेईस लोग मारे गए आपके
आपने तो राम मंदिर पर,
पहले आप तो भर दीजिए।
उत्तर प्रदेश में।
आपने राम भक्तों पर
अभी प्रेम जी ने
उत्तर प्रदेश के
गोली चलवाई थी,
बात रखी, शर्म
अंदर भारतीय जनता
आपने तो राम भक्तों पर
आनी चाहिए
पार्टी के लोगों ने
गोली
इस बात से आपको।
जो दंगे कराए थे और जो, जो, जो हत्याएं करी थी और जितना नुकसान यूपी को हुआ था उसे तो भर दीजिए, पहले, पहले पीछे तो भर दीजिए, तभी तो आप, पहले आप अपना तो भर दीजिए।
चलवाई थी। चौधरी साहब, राम भक्तों पर गोली किसने चलवाई थी? संजीव जी, संजीव जी, राम भक्तों पर गोली किसने चलाई है? राम भक्तों पर गोली किसने चलाई है? आप राम भक्तों पर गोली चलाने वाले हैं, आप राम भक्तों पर गोली चलाते हैं, आप राम भक्तों पर आते हैं।
पहले आपके आपके मुख्यमंत्री जी के ऊपर कितने, कित, कितने मुकदमे हैं?
अरे आप तो सीधी गोली चला रहे। अरे राम भक्तों ने कौन सा उपद्रव करा था?
पहले, पहले, पहले आप लोग तो भर दीजिए, पहले आप लोग तो भर दीजिए, तभी तो लोगे, तभी तो लोगे।
उन्होंने कौन सा दंगाई करा था? उन्होंने कौन सी आग लगाई थी? उन पर आप गोली चलवा रहे हो।
कितनी, कि, कितनी, अरे कितने मुकदमे आप लोगों के ऊपर हैं?
राम भक्तों पर गोली चलाने वाले आप बोल रहे हो। अरे मुझे ये बताओ, वो तो शांतिपूर्ण तरीके से अपने घर आ रहे थे, आपने गोलियां क्यों चलवाई?
कितनी पुलिस की हत्याएं कराई आपने? शांतिपूर्ण कौन सा हुआ? कितने मुकदमे?
आपने गोलियां चलवाई ना राम भक्तों पर?
उत्तर गोयल साहब उत्तर प्रदेश के अंदर पहले मुख्यमंत्री हैं जो अपने मुकदमे, स्वयं मुकदमे अपनी सरकार में खुद मुख्यमंत्री होते हुए वापसी ले रहे हैं।
राम भक्तों पर उत्तर प्रदेश में, राम भक्तों पर उत्तर प्रदेश में गोली चलवाई है आपने। राम भक्तों पर उत्तर प्रदेश,
ये कहाँ का
बस
राम भक्तों पर उत्तर
न्याय है
बस,
प्रदेश में गोली
बताइए?
ये
कहाँ का न्याय है?
आपने चलवाई है,
जवाब, ऐसे जवाब नहीं लूंगी,
कहाँ
आपने चलवाई सर।
ऐसे जवाब नहीं लूंगी।
का न्याय है?
संजीव जी आपने गोली
कहाँ का
संजीव जी एक मिनट,
चलवाई है,
न्याय है ये?
संजीव जी,
गोली आपने चलवाई है।
क्या चाहते क्या हो आप?
संजीव जी,
इस देश से क्या चाह रहे हो?
अरे चाह क्या रहे हो आप?
इस देश
संजीव जी,
गोली चलवा, आप आप चला रहे हो जी।
को जलाना चाहते हो?
संजीव जी,
राम भक्तों पर
अरे जला,
ऐसे ऐसे नहीं, ऐसे सवाल नहीं लूंगी।
गोली आप चलवा रहे हो।
अरे गोली तो आपके
बहन मायावती को
सबको डरा के उत्तर
मंत्री कह रहे हैं,
गेस्ट हाउस के अंदर
प्रदेश
अनुराग ठाकुर
आप पीट रहे हो,
ऐसा
बोल रहे हैं गोली चला
आप
हाहाकार
अजय अरोड़ा,
देंगे,
आप बहन
अजय अरोड़ा,
अनुराग
मायावती को उसको
अजय अरोड़ा,
ठाकुर बोल रहे हैं गोली।
उसको कर रहे हो।
आप
अजय अरोड़ा,
अरे अजय अरोड़ा
गोली वाली सरकार है,
अजय अरोड़ा,
जी, अरे अजय अरोड़ा जी, आप आप तो आप तो गोली मारने वाली बात, राम भक्तों
आप गोली मारने वाली सरकार है, आप आप गोली मारने वाली सरकार है।
कहता है ठोक देंगे।
पर गोली चलाते तुमने समर्थन करते हो।
अरे तुमने अगर कोई परिवार में, श्वेता जी एक मिनट बस, सिर्फ एक मिनट समझिए, अगर कोई परिवार का, सुनिए गोयल साहब, अगर कोई परिवार का सदस्य है, अगर कोई,
अरे कांग्रेस समर्थन उस पार्टी करती है, कांग्रेस उससे समर्थन करती है जो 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 पिछड़ी महिला मायावती को गेस्ट हाउस में बंद करके पीटती है, कांग्रेस उससे समर्थन करती है जो राम मंदिरों पर, राम मंदिर पर कभी लोगों को आते हुए गोली चलवाती है।
अगर आप वहां की क्यों बात, पहले ये तो बता, अरे तो देखिए मुद्दे से भटक रहे हो आप तो, आपका मुद्दा जवाब ही नहीं दोगे आप, आप जवाब ही नहीं दोगे तो आपने इसलिए गोली चलवाई है।
हम मुद्दे से कैसे भटक रहे हैं? आप अगर हम उपद्रवियों से, अगर उपद्रव
बस
तेईस
नहीं, गोली नहीं चलवाई,
बस बस बस
आद-, तेईस आदमियों की हत्या आपने इसलिए
गोली नहीं चलवाई,
बस,
कराई है।
हम उपद्रवियों से, हम उपद्रवी बर्दाश्त
टॉपिक डाइवर्ट मत कीजिए, टॉपिक डाइवर्ट मत कीजिए, प्लीज
ये
नहीं करेंगे,
please please
topic क्यों चेंज कर रहे हो आप?
हम उपद्रवी बर्दाश्त नहीं करेंगे।
please please, टॉपिक डाइवर्ट मत कीजिए।
हम उपद्रव, हम
एक मिनट, अजय अरोड़ा,
उसको जो निर्दोष,
उपद्रवियों पर एक्शन,
अजय अरोड़ा,
जिस निर्दोष को
उपद्रवियों पर एक्शन होगा,
अजय, संजीव चौधरी एक मिनट, संजीव
आपने जेल भेजा उसको
उपद्रवियों पर एक्शन
चौधरी, Debate ऐसे आगे नहीं बढ़ेगी,
मुआवजा दीजिए।
उपद्रव का एक्शन होगा।
जिसको मुकदमे में
Debate ऐसे आगे नहीं बढ़ेगी।
किसी भी उपद्रवी नहीं बख्शा
आपने जेल भेजा,
नहीं अनिल जी,
जाएगा, किसी भी
जो निर्दोष है उसको,
अनिल जी, सरकार के पास, सरकार के पास ऐसी कुछ भी चीजें नहीं है, ऐसी कोई भी बात
उपद्रवी नहीं बख्शा जाएगा।
जिस जिसको आपने निर्दोष को जेल भेजा उसको मुआवजा
नहीं है, ऐसा कोई भी ग्राउंड नहीं है कि आप बोल सके कि दंगा हुआ।
श्वेता जी,
दीजिए, उसको
हमने जिस तरीके से, एक मिनट,
श्वेता जी,
मुआवजा दीजिए।
एक
वो
श्वेता जी,
मिनट, एक
कैसे अपनी क्षतिपूर्ति पूरी
आप,
मिनट, एक मिनट
करेगा?
आप,
संजीव चौधरी, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। आ, आ, दंगे के बाद जिस तरीके से आ, आप लोगों ने उपद्रवियों की पहचान के लिए सीसीटीवी फुटेज खंगाले, सब कुछ किए, ये इतने सर, सर इतने नोटिस जो गए हैं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इतने नोटिस जो गए हैं, 1113 लोगों को गिरफ्तार किया गया, इसके अलावा 5558 लोगों को एहतियातन तौर पर हिरासत में लिया गया।
कपड़ालॉजी है ना श्वेता जी, कपड़ालॉजी है, कपड़ालॉजी है इनके पास।
तो सर ये कोई आधार तो होगा ना, आप लोगों ने आधार बनाया, तो अब जिन निर्दोषों के साथ अगर कुछ गलत व्यवहार हुआ है उसके लिए आपके पास क्या है? कुछ नहीं है, कुछ नहीं है अनिल जी, और नहीं है इसलिए वजह से आप बातों को घुमा रहे हैं। अजय अरोड़ा, क्योंकि आप सवाल कर, नहीं है सर, नहीं है, आप फिर बात घुमाइएगा और Debate को कहीं और ले जाइएगा।
श्वेता जी, श्वेता जी, श्वेता जी, नहीं मैं
नहीं, मैं पूछूं, मैं पूछूंगी, मैं पूछ सकती हूं सपा से कि कार सेवकों पर गोली चलाने की बात क्या, मैं पूछ सकती हूं कि गेस्ट हाउस को लेकर क्या कहेंगे धर्मवीर चौधरी, लेकिन आप काउंटर अटैक करके इस तरह से बातों को करके अपना दामन मत साफ कीजिए सर।
श्वेता जी, श्वेता जी,
अजय अरोड़ा, अजय अरोड़ा जी आप बताइए, एक मिनट, मानवाधिकार आयोग आप पहुंच गए, आपके पास सबूत आई, क्या केवल अधिकार दंगों में जो लोग मरते हैं उन्हीं के हैं?
श्वेता जी, श्वेता जी,
जो धर्मवीर चौधरी आपके ऊपर कह रहे हैं बात कि कहां गई आपकी सरकार, क्या कहा था आपके मुख्यमंत्री ने राजस्थान में, क्या कहा था? बाइट सुनी थी सर? सुनी थी? ये, ये नहीं नहीं एक मिनट, पूरी सुनी थी, पूरी सुनी थी, पूरी सुनी थी।
पूरी सुनी श्वेता जी, आप दोबारा सुना दे, मैं फिर भी बता दूंगा आपको।
आप do you think कि ऐसे बोलना चाहिए एक प्रदेश के मुखिया को कि ज्यादा मौतें होती थी, इस बार कम हुई हैं?
श्वेता जी नहीं, मुद्दा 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 गोरखपुर और राजस्थान का है।
ये बोलना चाहिए सर। ऐसे मैटर में माओ के कोख उजड़ रहे हैं, माओ के कोख उजड़ रहे हैं, आपका उस वक्त अधिकार कहां गया?
नहीं नहीं मुद्दा नहीं नहीं, आज आज टॉपिक क्या हमारा?
एक नो नो टॉपिक नहीं, no, you tell me, you tell me if you are talking about मानवाधिकार, नो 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 नो, मैं वहीं पे नहीं रुकूंगी, मैं वहीं पे नहीं रुकूंगी, मैं वहीं पे नहीं रुकूंगी।
गोरखपुर एंड राजस्थान। नहीं नहीं, आप उस पर आ जाओ। Kota या Kota या Gorakhpur मुझे बताएं। गोटा नहीं, टॉप टॉपिक था, टॉपिक था मानव अधिकार, उसकी बात थी। ओपी सागर जी से बात करनी थी, उन, उनसे बात करने दीजिए हमारे को, ओपी सागर साहब से।
अजय अरोड़ा जी, आपको जवाब देना होगा। अगर एक जगह की बात आप कह रहे हैं कि हम मानवाधिकार आयोग गए, हमारे पास सबूत है, उन माओ की कोख का क्या सर? उन माओ की कोख के लिए कोई कोई सबूत आपने नहीं इकट्ठा किए कि कितने लोगों लोग मरे?
श्वेता
अरे सर थोड़ा शर्म कर लीजिए, थोड़ा सा। जिस हाँ हाँ, आप जवाब दीजिए ना, उनका अधिकार कहाँ, उनका अधिकार कहाँ सर?
आप बोल लीजिए, फिर मैं बात करता हूं। आप सांस ले लीजिए, मैं बताता हूं फिर आपको। श्वेता जी आप बोल लीजिए, जब आप चुप हो जाएंगे फिर मैं जवाब दे दूंगा।
ये सवाल धर्मवीर चौधरी ने उठाया था और इसलिए मैं पुट ऑन कर रही हूं। अभी तो आप दूसरा, आप हाँ हाँ जवाब दीजिए, दीजिए।
कोई बात नहीं, आप पुट ऑन कीजिए, उसका जवाब मिलेगा आपको, आपको जवाब मिलेगा श्वेता जी, दे के जाऊंगा जवाब यहाँ पे।
उनके लिए क्या किया? उनके लिए आपकी नेता ने पता क्या बोला? टीम गई है, टीम गई है।
आप तो प्रवक्ता की तरह बात करिए तो काम हमारा है।
मैं फिर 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 मेरे मेरे साथ मत खेलिएगा,
आप हाँ, आप आप सिर्फ बात कीजिए ना, जवाब तो मैं दूंगा आपको।
नहीं, जवाब आप क्या देंगे?
मेरे साथ ये गेम मत खेलिएगा, मेरे साथ ये गेम मत खेलिएगा, प्रवक्ता के तौर पर मेरे साथ मत खेलिएगा सर, सॉरी,
उत्तर प्रदेश में आपके पास में एक खाट बिछाने की जमीन नहीं है उत्तर प्रदेश में, आप क्या जवाब देंगे?
आज मुझे अच्छा लगा।
नहीं, आप क्या जवाब
मेरे
एक मिनट, मैं धर्मवीर जी
देंगे?
साथ ये गेम मत खेलिएगा।
आता हूं। धर्मवीर जी जब बात शुरू करते हैं किसी भी Debate में, बहन मायावती जैसे ईश देवता।
अरे उनका।
होते हैं।
पर भी आऊँगी सर, उन पर भी मैं आऊँगी, उन पर भी मैं आऊँगी, मेरा हक बनता है, सवाल मैं पूछूँगी।
आज इन्होंने इस देवता की बात नहीं की, पहली बात। दूसरी बात दूसरी बात, अगर अब आप पूछ नहीं रहे, आप खुद ही बोल रही हैं, आप सारा समय आप ही ले लेंगे तो ये कब बोलेंगे?
हाँ आप जवाब दीजिए, अब आप जवाब दीजिए। नहीं, आप अब जवाब दीजिए और मुझे, मेरे ऊपर प्रवक्ता का आरोप मत लगाइएगा।
आप चुप होंगे तो फिर मैं जवाब दूँगा श्वेता जी।
आप मेरे ऊपर प्रवक्ता का आरोप ना लगाएँ, आप मेरे ऊपर प्रवक्ता का आरोप ना लगाएँ।
बिल्कुल, अगर मुझे सही बात लगेगी सही जवाब दूँगा। मैं जवाब देने मैं Debate में आया हूँ, मैं कथा मैं कथा करने नहीं आया, मैं कथा करने नहीं आया, मैं कथा करने नहीं आया debate में।
कंटिन्यू। नहीं, आप मेरे ऊपर आरोप लगाने नहीं बैठे सर, आप मेरे ऊपर आरोप लगाने नहीं बैठे हैं और प्लीज debate का टाइम खराब मत कीजिए। आप मेरे ऊपर आरोप नहीं लगा सकते कि मैं प्रवक्ता के तौर पर बैठी हूं। मैं आपसे भी सवाल करूंगी और मैं सबसे सवाल करूंगी। अगर मैं नहीं ले रही हूं, बायस हो रही हूं, तब आप कह सकते हैं, लेकिन आप प्रवक्ता नहीं बोल सकते। मैं यहां किसी ऑथेंटिसिटी से बैठी हूं सर।
श्वेता जी, अब मैं बोल लूं?
कंटिन्यू। हाँ आप बोलिए।
आपका सवाल था गोरखपुर राजस्थान कोटा, ठीक है जी। गोरखपुर में जब बच्चों की जान जाती है और हमने कहा जी जिस माँ के बच्चे गए, शिशु गए, और ऐसे ही राजस्थान के अंदर, और ये किसी ने कहना, आंकड़े लगाए जाते हैं श्वेता जी, अगर उनके सांसद वहीं से आते हैं और उन्होंने कहा कि ये हम राज्य की सरकार से बैठ बैठकर बात करेंगे, और जब इनकी सरकार थी राजस्थान में तो इन्हीं के एक एक
अरे Priyanka Gandhi एक प्राइवेट फ़ंक्शन में शादी में लड्डू खाने जाती है जयपुर, लेकिन उन मासूम बच्चों के परिवारों से नहीं मिलती है। आप इस पर जवाब दीजिए।
मैं आपका जवाब देने नहीं आया, आप आ, आपसे क्वेश्चन करने आया हूं।
कहानी को मत घुमाइए आप, कहानी मत सुनाइए यहाँ पे, कहानी मत सुनाइए आप यहाँ पे।
मेरी बात का जवाब आप देंगे।
Priyanka Gandhi जो है जयपुर जाती हैं, लेकिन वो परिवार मासूम बच्चे उनसे मिलने क्यों नहीं जाती है Priyanka Gandhi?
आप आप मुझसे आप मुझसे सवाल श्वेता कर सकती है। आपका नाम श्वेता नहीं है, आपका नाम श्वेता नहीं है, आपका नाम श्वेता नहीं है, आप पुरुष हैं, आप पुरुष हैं, आप श्वेता नहीं है।
उत्तर प्रदेश में कभी खाट यात्रा, कभी घाट यात्रा, आपको जनता देख रही है।
क्या बात कर ली? अरे आप पुरुष हैं भाई, आप श्वेता नहीं है,
ये ये जो है
अरे
आप धर्मवीर चौधरी
आपने
जवाब दीजिए ना सर,
हैं, आप श्रीमान
आपका 60 साल का
सर जवाब
धर्मवीर
फेलियर था
दीजिए,
चौधरी हैं, आप महिला नहीं है, आप बहन धर्मवीर नहीं है।
जो आप सरकार से बाहर चले गए। आप जो है पिछड़कू बनकर आ गए हैं पूरे देश में।
अरे क्या बात कर रहे हैं?
कांग्रेस के पास कोई जमीन नहीं है देश के अंदर।
आप पे जमीन इतनी है, आपने तो पूरे हिंदुस्तान में कमाल कर रखा है धर्मवीर जी।
भ्रष्टाचार के आप पोषक हैं, आप
मैं कहता हूं बहन
पॉइंट पे आइए ना।
दलितों के, माइनॉरिटीज के,
मायावती, बहन मायावती
जवाब है
जो ओबीसी के
क्या करते हैं आप?
अजय अरोड़ा जी,
श्वेता जी
आप दुश्मन हैं सबसे
जवाब है,
सवाल मुझसे किया,
बड़े।
जवाब है।
आप रोकिए इनको। मैं बीच में बोल रहा था,
आप महापुरुषों का सम्मान नहीं कर
धर्मवीर जी, धर्म धर्मवीर
ये बीच में क्यों बोले?
सकते, आप
जी,
श्वेता जी
बाबा साहब को
अरे जवाब
चुप कराइए इनको।
लोकसभा में जाने से रोकते हैं।
तो सुनिए, जवाब तो सुनिए धर्मवीर जी।
जवाब मैं दे रहा था, क्यों बीच में बोले?
जी चलिए,
देखिए श्वेता जी, आपके चैनल के माध्यम से जिन बच्चों की मृत्यु हुई और उन परिवारों के साथ खड़े हैं। पहली बात, उत्तर प्रदेश में भी जो 23 लोग निर्दोष मारे गए, 8 साल का बच्चा मारा गया, उस परिवार के प्रति संवेदना प्रकट करते हैं। ओपी सागर जी ने बात रखी, जब हम चुनाव इसमें गए मानव अधिकार आयोग में, उसमें हमारी मजबूरी थी, इसलिए थी, और आपने कहा कि लेट क्यों किया, हमें सबूत जब मिले जब हम गए। दूसरी बात, इनका जवाब था ओपी सागर जी का, कई बार ऊपर से आदेश होते हैं, कई बार नहीं होते, हम स्वतंत्र हैं। तो अगर प्रेम जी ने सवाल किया था कि 23 लोग कितने परिवार, आठ साल का बच्चा, उसका जिम्मेदार कौन है? बड़े नम्रता से बिना धर्मवीर जी से लड़ाई किए हुए उसका जिम्मेदार कौन है? बिना अरविंद गोयल से लड़ाई किए हुए उसका जिम्मेदार कौन है? हमें वो सोचना होगा। हमें सिर्फ भाषण नहीं देना यहाँ पे आके कि मैंने कर दिया, हमें सोचना होगा।
Wow Ajay ji, wow wow, I just I just I just can't think कि आपने बातों को खूबसूरती से घुमा दिया, लेकिन मेरे सामने नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा।
इसीलिए, इसीलिए श्वेता, इसीलिए हम गए, इसीलिए हम गए, इसीलिए गए राष्ट्रीय मानव अधिकार पे, इसीलिए गए कि निष्पक्ष जांच हो श्वेता, निष्पक्ष जांच के
आप मेरी
अरे
लिए।
बातों को उठा के आप, आप जाते ओपी सागर की बात पर, आप जाते प्रेम जी की बात पर, और आपने अपना जवाब क्या दिया?
बारह हज़ार किसान मर गए महाराष्ट्र में, क्या Priyanka Gandhi गई वहाँ पर? बारह हज़ार किसानों ने आत्महत्या की महाराष्ट्र में।
आपने अपना जवाब क्या दिया?
मायावती जी तो वहां धरने में बैठी
गई
नथिंग,
रही,
क्या वहाँ पर प्रियंका गांधी?
कुछ नहीं है कहने के लिए।
मायावती जी तो वहां से आए ही नहीं।
उत्तर प्रदेश में ये घूम घूम के
संजीव चौधरी, संजीव चौधरी,
महाराष्ट्र में उन्होंने कमरा ले
आप आ रहे हैं। ये
बस बस
लिया,
कोरी राजनीति करना
बस बस
कमरे में बैठ
छोड़
बस
के देखती
दीजिए।
बस,
रही ऊपर से
ये
जवाब आपके
मायावती।
कोरी राजनीति करना छोड़ दीजिए।
पास नहीं, अनिल जी के पास जवाब नहीं था, उसी तरह अजय अरोड़ा जी आपके पास भी जवाब नहीं है। तो घुमा, अरे देख, यहाँ पैनलिस्ट देख रहा है, देख रहा है मेरे सवाल के सवाल को नहीं नहीं, हम साथ खड़े हैं।
बिल्कुल जवाब नहीं है, दोबारा पूछिए, जवाब दे दिया आपको, जवाब दे दिया आपको। गोरखपुर में हाँ आपको दिया, बीच में प्रेम जी बोले, बीच, बीच में धर्मवीर जी बोले, जवाब दिया मैंने, जवाब दिया।
अरे प्रेम जी के पास क्यों जा रहे हैं? प्रेम जी के पास आप क्यों जा रहे हैं? प्रेम जी को अपना राइट है अपनी बात रखने का, लेकिन आप प्रेम जी को कोट क्यों कर रहे हैं? उन्होंने रखा, सबने सुना, सबने सुना, बार बार प्रेम जी, हाँ फिर क्यों, फिर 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 धर्म जी का नहीं बोल रही हूँ सर, मानवाधिकार आयोग में आप, आप अगर वहां जाते हैं कि मुझे सबूत मिला तो अधिकार हर एक इंसान का है, अधिकार हर एक इंसान का है, एक वो उस बच्चे का भी है जो
अरे जब धर्मवीर जी को आप सपोर्ट करेंगी, जब उनकी बात सेकंड कर रही हैं, आप धर्मवीर जी का सवाल मुझसे कर रही हैं। नहीं, आपने बोला कि धर्मवीर जी ने आप पे आरोप लगाया, धर्मवीर जी ने सवाल किया, मैं धर्मवीर का जवाब देने नहीं आया, मैं आपसे बात करने आया हूं। धर्मवीर से बाहर बात कर लेंगे हम।
ये देश की जनता पूछ रही है भाई साहब, मैं नहीं कह रहा हूँ।
तुरंत जन्मा है। स्थिति बताऊं सर, स्थिति अस्पताल की बताऊं, ठंड की वजह से, ठंड की वजह से वहां ब्लोअर नहीं थे, खिड़कियां टूटी थी।
ये देश की माएँ पूछ रही है जो बच्चे मर गए राजस्थान में, कि Priyanka Gandhi जी एक बार यहाँ भी आ जाओ जरा।
अरे हालत देख लेते ना सर, तो कोई यहाँ बैठा एक भी पैनलिस्ट ना वैसे अस्पताल में अपने बच्चे के लिए जन्म नहीं करवाता सर, ये मैं गारंटी के साथ बोलती हूँ, यहाँ बैठा कोई पैनलिस्ट उस अस्पताल में अपने बच्चे के जन्म के लिए नहीं जाता। हालत ये थे, उस पर आप नहीं उठाएंगे सवाल। अब संजीव चौधरी, मैं आपके पास आती हूँ, गोली चलवाई थी ना सर, याद है ना कि नहीं याद है? अब फिर बोलेगा वहां क्यों चली गई? इसीलिए चली गई कि उस वक्त भी अधिकार थे लोगों के, उस वक्त भी सियासत कीजिए लेकिन ऐसे मत कीजिए, उस वक्त अधिकार नहीं थे। क्या उस समय ऐसा हो गया था सर कि कार सेवकों पे गोली चला दी गई? अभी आप बोल रहे हैं कि कांग्रेस के साथ भी नहीं हूं, लेकिन होना भी चाहिए। सर क्लियर कीजिए, चाहते क्या है, क्लियर कीजिए।
हम चाहते हैं जो निर्दोष लोगों की हत्याएं हो रही है वो हत्याएं ना हो। हम चाहते हैं कि जो
वो निर्दोष थे कि नहीं थे सर जिन पर गोलियां चलाई गई थी सपा के कार्यकाल में?
क्यों वो उस टाइम, अभी एक बात बताइए, जिस टाइम
वो निर्दोष नहीं थे क्या?
थे कि नहीं थे सर?
देखिए मेरी बात सुनिए, वो जांच का विषय मैं था, मैं कैसे, आप श्वेता जी मैं यहाँ बैठा हुआ कैसे कह सकता हूँ वो निर्दोष थे या नहीं थे?
देखिए जब अपने दामन में दाग लगा हो ना, अपने दामन में दाग नहीं लगा तो बताइए तो सर।
मैं कैसे कह सकता हूँ?
अरे जांच
अरे
मैं मैं जांच अधिकारी हूँ क्या?
बैठती ना सर, जांच तब भी बैठती, जांच तब भी बैठती।
नहीं, मैं जांच अधिकारी हूँ जो आप मुझसे इस तरीके का सवाल कर रहे हैं। पहले सुनिए,
वो
आप सपा के तो
भारतीय,
धरना दे रहे
हैं।
देखिए
थे, प्रदर्शन कर रहे थे,
अरे
अब मुझे सुनो, इन भारतीय जनता पार्टी के नकाब उतारने दीजिए, आप मुझे बोलने दीजिए,
क्या कर रहे थे वो? नहीं, अरे नकाब नकाब नहीं
बोल, आप बोलिए,
नकाब
उतारो, आप
नकाब तो आपके
उतारने दीजिए, मुझे
आप उसका
भी मैं उतारूंगी,
बोलने नहीं दे रहे आप।
जवाब दो ना।
मैं आपके भी
ये जो सुनिए,
अरे आप उसका,
उतारूंगी, मैं आपके
ये भारतीय जनता पार्टी
वो धरना दे रहे थे,
ना ना जांच क्या बैठी,
के
प्रदर्शन कर रहे थे, तोड़फोड़ कर रहे थे, क्या कर रहे थे वो?
आपके पास होना चाहिए जवाब।
भारतीय, अब इधर से ये भी बोले जाएंगे, आप भी बोले जाओगे,
राम जो,
ना मैं, मैं मेरे सवाल का जवाब दीजिए, नकाब उतारिए लेकिन जवाब देकर।
मेरी आवाज किसी को नहीं पता लगेगी। भारतीय जनता पार्टी के लोग यही तो चाहते हैं, सारी पार्टियों को आपस में लड़ा दें और ये काम ना करें, यही तो चाहते हैं। जो भी हमारे बड़े भाई धर्मवीर जी जो, जो वहां की राजस्थान की बात कर रहे हैं, मैं कह रहा हूं पहले इन्हें यूपी में तो पूछ लीजिए, राजस्थान में ही पूछेंगे।
आप जवाब दो। अरे मुझे एक बताओ, अरे भैया, अरे मुझे संजीव जी, संजीव जी, संजीव जी, राम भक्त कौन सा प्रदर्शन कर रहे थे?
अगर गलत राजस्थान में
अरे अनिल जी आप तो मत
नहीं, हिंदुस्तान के
रामवर्ष पाल सिंह
बोलिए, आप
अंदर जहां भी गलत
तोड़फोड़ कर रहे थे।
तो जवाब दे नहीं पाए, आप क्यों फिर बीच में बोल रहे हैं?
हुआ वो गलत गलत है। अब
आप जवाब दे पाए क्या? क्या जांच बैठी, क्या कुछ हुआ, तो फिर क्यों बोल रहे हैं सर? अभी तो सवाल मैंने किया है ना, कार सेवक कार सेवक कह के आप अपना जांच आप बिठाए ना बिठाए। अरे कब का मुद्दा हुआ सर, अभी आ जाइए आप, आपके पास भी आऊंगी।
ये अपना अपना आप देखिए, उत्तर
संजीव जी आप बताइए, आप, आप बताइए उस समय वो निर्दोष थे नहीं थे? आपको आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है कि उस समय जांच बैठी थी? सर देखिए, जो एक प्रोसेस चला आता है ना, आप तब उंगली उठाते हैं किसी के ऊपर, अगर एक उंगली उठा रहे हैं ना तो ये तीन उंगलियां आपकी तरफ मुड़ी होती हैं, ये ख्याल रखिए। तो आप बताइए कि वो निर्दोष थे, उनका, उनका कुछ राइट्स था नहीं था?
देखिए हमारे देखिए पहले तो श्वेता जी आप एक बात, पहले वो तेईस, तेईस लोग जो हमारे बेचारे जो, जो लोग निर्दोष जेल गए, तेईस लोगों की जो हत्याएं हुई हैं उसमें एक बच्चा भी है। पहले ये ताजा ताजा इनसे तो पूछ लीजिए कि ये क्या कार्रवाई कर रहे हैं।
ये तो मैं ही बता रही हूँ सर, ये तो मैं ही बता रही हूँ, ये तो मैं ही बता रही हूँ।
ये हिंदुस्तान को बांटना चाहते हैं, इस देश को बांटना चाहते हैं, प्रदेश को बांटना चाहते हैं। पूरा देश भुखाली की कगार पे ला दिया, पूरे देश से रोटी छीन ली इन्होंने, पूरे देश को इन्होंने सड़कों पे ला दिया।
तो ये मुद्दे उठाइए ना सर, उठाइए मुद्दे, उठाइए बेरोजगारी का मुद्दा उठाइए, जीडीपी का मुद्दा उठाइए,
आखिर ये सुनिए, एक बच्चा, एक अगर परिवार में दो बच्चे हैं, मुद्दा उठाता रहे, एक परिवार में दो बच्चे हैं, यदि एक बच्चा इन्हें लगता है कि वो गलत कर रहा है तो उसके बै-, उससे बैठ के बात क्यों नहीं करते ये? क्यों डरते हैं ये? परेशानी क्या है? उससे बात क्यों नहीं करते कि तुम्हारी परेशानी क्या है? क्यों नहीं, क्यों नहीं जाते ये? क्यों नहीं बात करते ये? बात इसलिए नहीं करते, ये गलत है। ये पूरे देश को खंगोल कर रख दिया इन्होंने।
उंगली उठाएंगे, तीन उंगली आपकी तरफ होगी, उन तीन उंगलियों में सवाल होंगे, उसके जवाब नहीं।
एक एक आदमी इनसे, देखिए सुनिए, एक एक आदमी, एक एक आदमी इनसे परेशान है, इन भारतीय जनता पार्टी के झूठे लोगों से परेशान है।
चलिए उनसे परेशान है, जनता डिसाइड करेगी। यही तो खूबसूरती है सर लोकतंत्र की, कितना भी आप लोग हेकड़े दिखा लीजिए, जनता एक बटन दबाती है ना, वहां आप लोग काबू में आ जाते हैं।
इन्होंने जो कहा था वो कहा ही नहीं। विकास में क्या किया इन्होंने, देश के लिए क्या किया? जो देश, ये
धर्मवीर चौधरी, गेस्ट हाउस कांड भूल गए, गेस्ट हाउस कांड भुलाकर बड़ा दिल दिखाकर गई थी आपकी लीडर कि हमें देश को बचाना है, इसीलिए हम प-, अ, साथ आ रहे हैं, और मैंने भुला दिया उन पलों को भी।
बटन को भी ये पी गए, ये बटन की बात कर रहे हो आप, पूरी पूरी की पूरी मशीन भी खरीद देते हैं ये लोग, तो वो हैं।
मतलब वो तो सर सब लोग जानते हैं गेस्ट हाउस कांड। और उसके बाद बताइए सर, आप कह रहे हैं कि ये तोड़ रहे हैं, ये तोड़ रहे हैं, आप कहाँ हैं? आपकी मायावती कहती हैं कि वहां गए नहीं, वहां गए नहीं कांग्रेस को, वो गई, वो गई थी क्या? हमने पूछा भी था सर, एक बार, एक बार बैठे थे बसपा के, उन्होंने बोला था मैं पूछ कर बताऊंगा, आज तक जवाब नहीं आया।
श्वेता नहीं नहीं श्वेता जी पूछ के नहीं बताना, मैं आपको अभी बताता हूं। जैसे ही इन जो सरकारी तंत्र ने निर्दोष लोगों को उत्तर प्रदेश में मारा, तेईस लोगों को, तुरंत बहन कुमारी मायावती जी ने निर्देश दिया और हमारे माननीय प्रदेश अध्यक्ष मुनकाद अली साहब और जिस जिले के में वो घटना हुई उस जिले की लोकल यूनिट के साथ में तुरंत उन पीड़ित परिवारों से मिले। और हमारी ये मांग है कि जब आप एक विदेशी नागरिक को, अदनान सामी को देश की जो पद्मश्री दे सकते हैं, जब आप जो है उसको जो यहाँ की देश की नागरिकता दे सकते हैं, तो ये काले कानून में आप धर्म के आधार पर विभक्त ना करते हुए उन पीड़ित परिवारों को जो मुस्लिम समाज के लोग हैं उनको भी यहाँ की नागरिकता दे दें।
बस फिर कहाँ चले गए, कहाँ चले गए, कहाँ चले गए धर्मवीर जी? आपने CAA पढ़ा है, CAA पढ़ा है सर, उसमें हिंदू मुस्लिम लिखा है क्या?
तो क्या बुरी बात है? क्या बुरी बात है? नहीं नहीं, जब जब उन्होंने कह दिया कि हम एक जाति को देंगे ही नहीं, धर्म के आधार पर ही उन्होंने बांट दिया।
अल्पसंख्यक लिखा है सर, अल्पसंख्यक लिखा है, अल्पसंख्यक लिखा है, अल्पसंख्यक लिखा है, अल्पसंख्यक।
जब धर्म के आधार पर जो जो सेक्शन फोर्टीन है, संविधान का अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन किया केंद्र सरकार ने, और जो रक्षक हैं वही प्रदेश में भक्षक बन गए।
और हम आज CAA डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम डिस्कस CAA नहीं कर रहे हैं। ये जो मुद्दा उठा है NHRC में, ये मुद्दा अभी उठने की जरूरत थी, या बेरोजगारी या जीडीपी, या हम उन, उन चीजों पर बात करते हैं जिसके, जिसके लिए जनता ने आपको चुना है।
तो हमारी पार्टी तो संविधान के हिसाब से चलती है। हम देश के देश के आम जन के जो अधिकार हैं उनके साथ में बहुजन समाज पार्टी खड़ी हुई है बिल्कुल।
ऋषि मिश्रा, नहीं जवाब नहीं है, जवाब नहीं है। ऋषि मिश्रा, सभी पार्टियों से मैंने पूछा और आपने जवाब सुना सर। अब जरा बताइए, सियासत हो रही है कि नहीं हो रही है? अभी भी लगता है आपको कि नहीं सही है? ये देख लीजिए, किसी के पास अपने दौरान, अपने कार्यकाल के दौरान जब चीजें हुई हैं तो उसका जवाब नहीं है, दूसरे के ऊपर टोपी घुमा दे रहे।
बिल्कुल श्वेता जी ने जैसे आपने राजस्थान कोटा का एग्जाम्पल दिया, शायद आप लोगों के पैनलिस्ट को नहीं मालूम है, डॉक्टर रघु शर्मा वहाँ के स्वास्थ्य मंत्री हैं और उनकी जिम्मेवारी बनती है। यदि वहाँ पे एक भी बच्चे, सौ तो बहुत ज़्यादा हो गए, एक भी बच्चे यदि वहाँ किसी कारण सरकार के लापरवाही के कारण यदि एक भी बच्चे की मौत होती है तो सरकार की जिम्मेवारी बनती है।
नहीं सर, स्थिति बता दूं सर, कांचे टूटी हुई थी सर, कांचे टूटी हुई थी, ब्लोअर खराब थे, जो भी चीजें ठंड की वजह से हुई है सर।
नो डाउट अशोक गहलोत जी ने जो बयान दिया वो दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन सिक्के का दूसरा पहलू ये है कि गोरखपुर, अब मैं बोल लूँ,
ओढ़ने के कंबल भी नहीं थे श्वेता जी उनके पास में, वहाँ सुअर चल रहे थे।
धर्मवीर जी, आपकी मायावती नहीं गई थी, नहीं गई थी वहां देखने, वहीं बैठ के यूपी में बैठ के बोल रही थी, ट्वीट कर रही थी।
मैं बोल लूँ, लेकिन लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण है, चाहे चाहे मुझे जी जी चाहे बिहार का मुजफ्फरपुर हो या उत्तर प्रदेश का गोरखपुर हो, मैं इन सियासतदानों से कहना चाहता हूँ, ये बच्चा बेटा जो है ना, बेटा बेटी न कांग्रेस का है न बीजेपी का न सपा का है, इस देश का है।
Twitter नेता मत बनिए सर, थोड़ा जनता के बीच में जाइए।
और बच्चे जो मर रहे हैं इस देश के मर रहे हैं, शर्म आनी चाहिए। आप, आप, आप अपनी सियासत रखिए, लेकिन देश रहेगा तभी सियासत कर पाएंगे। ये देश नहीं रहेगा तो आपकी सियासत क्या सियासत सियासत करेंगे। आज देखिए गोयल साहब इतने वरिष्ठ नेता हैं, लेकिन उन्होंने एक बार भी भर्त्सना नहीं किया है अनुराग ठाकुर के बयान को। क्या अनुराग ठाकुर एक देश के मंत्री, एक गांधी, मैं मैं कंप्लीट करूं, मैं कंप्लीट कर लूं, मैं पांच सेकंड लूंगा, उससे ज्यादा नहीं मैं बोलूंगा।
यही, यही तो, यही तो विडंबना है सर, यही तो विडंबना है,
कि 26 जनवरी को माननीय प्रधानमंत्री जी के भाषण को सुनिए, उन्होंने अहिंसा का पाठ सुना पढ़ाया, और 27 जनवरी को उनके मंत्री हिंसा की बात कर रहे हैं।
और उस पर एक्शन भी नहीं।
उस देश में जिस जो देश गांधी का देश है, आपके लोकतंत्र का, का, का दुहाई पूरा वर्ल्ड देता है, और आपके मंत्री पब्लिक को उन्मादी बनाते हैं, कह रहे हैं कि गोली मारो गद्दारों को। कौन गद्दार है? गद्दार का सर्टिफिकेट आप बांटेंगे कि देशभक्त कौन है और गद्दार कौन है। आप सियासतदान बंद, सियासत बंद कीजिए।
पवन सोम,
हिंदुस्तान हिंदुस्तान रहेगा तब आपका सियासत रहेगा।
पवन सोम, क्या सभी पार्टियां सियासत कर रही हैं? आ, क्योंकि देखिए, एक, एक कोई बयान देता है किसी पार्टी में, अनुराग ठाकुर के ही बयान को ले ले, कोई एक्शन नहीं लिया जाता। इस तरह जब आप एक्शन नहीं लेते हैं तो आप कहीं ना कहीं एक संदेश देते हैं कि छूट है बोलने की, और एक ने कुछ बोला अपशब्द, अब दूसरा नेता भी, दूसरे बयानवीर जो है वो खड़े हो जाते हैं, वो उससे दो कदम आगे बढ़ने के लिए अपना स्तर और गिला लेते हैं। अगर यूपी की बात कर लूं तो यही एक माननीय मंत्री हैं, उन्होंने कहा था कि अमित शाह और नरेंद्र मोदी के खिलाफ अगर कोई बोलेगा तो ज़िंदा दफना दूँगा। ये तो बीजेपी है, पवन सोम।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। असल में हो क्या रहा है कि यहाँ सबसे पहले जो हमारे राजनेता हैं उनको थोड़ी सी अपनी भाषा की जो मर्यादा है उसका भी पालन करना चाहिए। राजधर्म एक तरफ होता है, लेकिन जब आप पब्लिक के नुमाइंदे हैं, आप पब्लिक की तरफ से चुन के जाते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि जिस वक्त आप बयान देते हैं वो आपका बयान नहीं, क्योंकि आप चुन करके गए हैं, आप सरकारों में हैं, तो आपके उन भाषाओं में शालीनता होनी चाहिए और विपक्ष को सुनने का दम भी हमारे में होना चाहिए, क्योंकि विपक्ष उन मुद्दों को उठाता है जो मुद्दे वहां पर आज की तारीख में बहुत ज्यादा ज्वलंत होते हैं और जहां पर समस्या होती है। लेकिन हो क्या रहा है कि बीजेपी हो या कांग्रेस हो, जहां जहां जिसकी सरकारें हैं वो उन सरकारों को बचाने में तो लगे हैं, लेकिन सरकारों की जो एक्चुअल ड्यूटी बनती है वहां के लोगों के प्रति, उसको निभाने में वो बिल्कुल भी आगे नहीं आते हैं, क्योंकि उनको करेक्ट, उनको लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमें इससे पॉलिटिकल माइलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, क्योंकि पॉलिटिकल माइलेज मिलना ना मिलना इन पार्टियों के लिए ज्यादा मायने रखता है।
ये इलेक्शन देखते हैं ना सर, ये इलेक्शन देखते हैं। अभी आठ फरवरी करीब है।
अगर लोगों की जान जाती है, बच्चों की जान जाती है, तो वो इनके लिए बहुत बड़ी चीज नहीं होती। लेकिन ये बहुत शर्म की स्थिति है हमारी सभी सरकारों के लिए।
प्रेम कुमार जी। प्रेम कुमार जी, जो पवन सोम ने एक बात कही कि विपक्ष का रोल ही यही होता है कि जो वहां के ज्वलंत मुद्दे हैं उन मुद्दों को उठाए जिसको सरकार अनदेखी कहीं ना कहीं कर रही है, और ये रोल कोई गलत नहीं है। लेकिन क्या पुराने मुद्दों को उठाकर अब सियासत होगी या क्या कांग्रेस इसको देख रही है ऐसे कि काम आ जाए शायद ये मुद्दे? क्योंकि CAA का मुद्दा पूरे देश में गरमाया हुआ है, लेकिन यूपी में तो शांत हो चुका था, उसके बावजूद उठाया गया। कहा यह जा रहा है कि सबूत हमें हमारे हाथ में अभी आए हैं, लेकिन जो ओपी सागर कह रहे थे कि आप ज्ञापन दे सकते थे उच्च अधिकारियों को और कार्रवाई की जाती, अगर जांच कमेटी नहीं बैठती या जांच नहीं की जाती तब आप फ्री है कहीं भी जाने के लिए, अगर आप प्रोसेस से जाना था, लेकिन आपको तो लाइमलाइट में आना था।
नहीं श्वेता जी, ये मसला लाइमलाइट में आने का तो कतई नहीं है। देखिए, कई कई क्षेत्र में एक साथ काम करने की ज़रूरत थी जहाँ पर कि वायलेशन हुआ। आप देखिए कि हमने वीडियो चलाया कि एक पुलिस सुपरिंटेंडेंट कि किस तरह से लोगों को कह रहा है कि पाकिस्तान चले जाओ, हम लोगों ने चलाया था वो वीडियो।
जी बिल्कुल,
एक जब एसपी लेवल पर का व्यक्ति, एसपी खुद जब कह रहा हो कि पाकिस्तान चले जाना चाहिए, ये उपद्रव बढ़ाने का कि, का एक्शन है या कि उपद्रव को शांत करने का एक्शन है, इस पर भी कोई काम नहीं हुआ। आप देखेंगे कि योगी सरकार ने जो डिसीजन लिया कि लोगों से हम वसूलेंगे हर जो नुकसान हुआ है, तो वो इलाहाबाद हाई कोर्ट की प्रति लगा करके नोटिस भेजी गई, जबकि सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट उसके बाद आ चुका है जिसमें कि जो हर्जाना वसूलना है उसके लिए पुलिस वस, और सरकार नहीं वसूलेगी, उसके लिए एक बनाई जाएगी कमेटी जिसके कोर्ट की निगरानी में वो हर्जाना वसूलेगी।
कुर्की करेंगे।
उसका भी पालन नहीं हुआ। सब कोर्ट में है, इसको लड़ने की जरूरत है, कांग्रेस ना लड़े कोई और लड़े, लेकिन ये मुद्दा है, ये जनता का मुद्दा है कि जनता। और तीसरी बात, पीएफआई पर इल्जाम लगाया गया कि पीएफआई ने ये सारी चीजों को अंजाम दिया। सरकार की रिपोर्ट है, देश के सामने है कि पीएफआई ने ये उपद्रव करवाए। अगर पीएफआई ने उपद्रव करवाए तो आप जनता से क्यों वसूल कर रहे हैं? यह भी एक बड़ा सवाल है। कई सवाल हैं। आज तेईस लोगों की मौत जो है ये तो ऐसी ऐसी घटना है जिस पर न्याय और पहले जाना चाहिए था, दूसरे लोगों को जाना चाहिए था। हम ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में जो ये घटना घटी और उस घटना से पहले प्रधानमंत्री जी का बयान, कपड़े पहचान करके प्रदर्शनकारियों को पहचानना या फिर बदला लेने वाला मुख्यमंत्री का बयान, जब ऐसे बयान आएंगे तो पुलिस ऐसा कहेगी कि पाकिस्तान चले जाओ। ये सारी घटनाएं सीक्वेंस में हैं और इन घटनाओं की जांच जो जब राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में जाएंगी तो और भी बातें जुड़ेंगी, कड़ी से कड़ियां जुड़ेंगी। ये छोटा मोटा मसला नहीं है, आम जनता पीड़ित है और पीड़ित को ही जेल भी भेजा जाता है, नाबालिग बच्चों को जेल में भेजा गया है, रिहाई हुई है।
तो आम जनता भी जाती, प्रेम जी, आम जनता अगर जाती तो शायद हम आज इस पर debate नहीं कर रहे होते।
नहीं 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 श्वेता जी श्वेता जी हमारे हमारे प्रधानमंत्री के पास और बीजेपी के पास, बुरा नहीं मानना चाहिए बीजेपी के नेता को, सिस्टम डेवलप हो चुका है।
अगर
जैसे प्रेम जी भी ने कहा कपड़ालॉजी और पोहालॉजी, जब कपड़ालॉजी पोहालॉजी है तो CAA और NHRC की क्या जरूरत है? ऐसे ही फिल्टर कर दीजिए कौन आ, आ, मतलब देश देशभक्त है और कौन देशद्रोही है, कौन घुसपैठिया है, कौन इस देश का नागरिक है।
ये जानबूझ के, अनिल जी, ये जानबूझ के इस तरह की चीजें दे दी जाती है।
तो ये ये कपड़ालॉजी या और क्या कहते हैं पोहालॉजी आ गया है तो CAA की कोई जरूरत ही नहीं है।
नहीं, शब्द कुछ भी कह ले, चौकीदार जैसा शब्द भी दिए गए और उसके बाद ही ये चौकीदार चोर का नारा निकला।
हाँ हाँ, कपड़ालॉजी इंटायर पॉलिटिकल साइंस
मतलब आप लोग प्रोवोक करते हैं अनिल जी, इस तरह की चीजें जब की जाती हैं। देखिए समझना पड़ेगा सर, सत्ता पक्ष में आप हैं,
आप पढ़े हैं कि नहीं गोयल साहब कपड़ालॉजी?
श्वेता जी
सत्ता पक्ष में आप हैं और आपके अगर कोई भी मंत्री इस तरह के बयान देते हैं तो जैसा ओपी सागर भी कह रहे थे कि कई बार हम पूर्वाग्रह से ग्रसित होते हैं तो हम इस तरह के मतलब कई बार एक्शंस हो जाते हैं क्योंकि ग्राउंड रियलिटी दूसरी होती है, तो उस वक्त तो और सेंसिटिव होना चाहिए अनिल जी।
श्वेता जी, मैं सबको आराम से सुन रहा था। अगर ये सुनने के लिए कहें तो मैं कहना शुरू करूँ, शोर मचाना तो मैं चुप बैठा रहूँ। मुझको एक बात बताएं, अरे यार मन में चोर कहेगा, अब आपने बोल लो फिर मैं तो चुप बैठा हूँ भाई।
मन में चोर खुद ही है। बोले बोले शाबाश।
अरे बोलने दीजिए कपड़ालॉजी सीख क्या है।
आप इसे मन में चोर वाली क्या बात है? मुझको ये बताएं, जो लोग उपद्रव कर रहे हैं, जो आज शाहीन बाग पर CAA के को लेकर के विरोध कर रहे हैं, वहां की जो बाकी जनता है, जो सरिता बिहार है, बाकी दिल्ली की है, बाकी निकलने वाले, क्या उसका कोई मानवाधिकार नहीं है? क्या उसके मान का, का, कोई किसी किस्म नहीं? हम जब जो बात मैं पहल बैठती गई कि हम जब अरे आप सुन तो लें, आप सुनने का काम नहीं है।
तो दिल्ली पुलिस तो आपके, आप नहीं, अरे तो बताना तो पड़ेगा, दिल्ली पुलिस तो आपके अधीन है, दिल्ली पुलिस तो आपके अधीन है गोयल साहब, दिल्ली पुलिस तो आपके अधीन है, वहां भी आपकी जिम्मेवारी बनती है, दूसरे पे मत थोपिए, वहां भी बताना तो पड़ेगा ना।
अरे संजीव चौधरी जी जब आप बोल रहे हम चुप थे ना, जब आप बोल रहे थे मैं चुप था ना, जब आप बोल रहे थे अरे मैं बोल रहा हूं ना, अरे सुन तो लो, बोलते रहो, अरे संजीव जी सुन तो लो, अगर एक, अरे हमें पता ना भैया, जब जब हमारे पास पुलिस है, पुलिस एक्शन लेती है, बच्चों
अरे बोलने दीजिए उनको, कपड़ालॉजी वाले हैं।
पॉलिटिकल माइलेज भी कुछ चीज़ होती है।
को आगे कर दोगे, पुलिस एक्शन लेती है, महिलाओं को आगे कर दोगे, आप मतलब ये है कि चटवी मेरी पटवी मेरी, कुछ करोगे तो भी सरकार दोषी, ना करोगे तो भी सरकार दोषी।
नहीं, आप अगर जांच आयोग बिठा देते, अगर जांच आयोग बिठा देते तो ये सबूत लेके, सबूत लेके कांग्रेस पार्टी क्यों पहुंचती वहां?
आ, आप आप शाहीन कांड वालों के साथ खड़े रहें, मणिशंकर के वहां पर जाकर पहुंचे और उसके बाद में सर श्वेता जी, श्वेता जी, श्वेता जी, श्वेता जी, आप मैं सिर्फ ये बात मेरी सुन तो लें।
अनिल जी, अगर जांच आयोग बिठा दी गई होती तो क्यों एक महीने के बाद ये जरूरत आन पड़ती ना?
आपको हम किसी भी कीमत पर उपद्रव को बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये बड़ा स्पष्ट है।
ये तो तब से आप कह रहे हैं सर, उपद्रव आप कैसे डिसाइड करेंगे?
और कहेंगे नहीं नहीं, अब मैं वही कर रहा हूँ ना, आप आप मुझे,
उपद्रव आप कैसे डिसाइड करेंगे?
में दो बहनों के साथ में कल संभल में बलात्कार हो गया और सरकार जो है अपराधियों को पकड़ नहीं सकी है।
अच्छा आप ये बताओ ना, नहीं नहीं, आप आपका मुझे मुझे ओ भैया आपको सुनने की हिम्मत नहीं है ना। अरे सर सुनने की हिम्मत नहीं है, सर सुनने की हिम्मत नहीं है,
पूरा प्रदेश जो है अपराध से ग्रस्त हो चुका है।
आज भी फेंक
आपको सुनने की हिम्मत
छप्पन
दिया गया,
नहीं है, आ, आप आपको सुनने की हिम्मत नहीं है।
हज़ार से ज़्यादा मुकदमे उत्तर प्रदेश में दर्ज हो चुके हैं।
धर्मवीर जी, धर्मवीर जी आप तो, अरे धर्मवीर जी, धर्मवीर जी, धर्मवीर जी, सत्ता की लालसा इतनी नहीं होती, सत्ता इतनी अच्छी नहीं होती
आपकी सरकार कहाँ सो रही है? आपकी पुलिस कहाँ सो रही है? ये कैपिटल बन चुका है क्राइम का। सौ से ज़्यादा जो है रेप के मुकदमे एक
बस ये अभी बना है,
कि बेइज्जती करवा करके फिर
ज़िले उन्नाव में दर्ज हो चुके हैं।
ये अभी बना है sir.
कैसी बात कर रहे हैं?
उनके साथ खड़े हो जाओ,
Sir sir sir
supreme
आप पिट करके उनके
sir Dharamvir
कोर्ट कह रहा है कि यहाँ पर
साथ खड़े हो जाओ,
ji, Dharamvir ji,
जंगल राज चल रहा है और आप पता नहीं क्या कह
उनके फेवर में बोलो।
ये अभी ही कैपिटल
रहे हैं।
इतनी सत्ता इतनी नहीं होती है,
बना है, ये अभी ही कैपिटल बना है। इसके पहले तो यहाँ राम राज्य था। इसके पहले जब मैं नोएडा की सड़कों पर घूमती थी तो राम राज्य था।
नहीं, राम राज्य तो श्वेता जी यही लेके आए थे। कह रहे थे हम राम राज्य लेके आएँगे, लेकिन ये रावण राज चल रहा है
सर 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 मुझे भी पांच साल से ऊपर हो गया,
आप सुन ही
देश के अंदर,
मुझे भी
नहीं सकते।
प्रदेश के अंदर।
पांच साल से ऊपर हो गया सर नोएडा में रहते हुए। मैं आपको बता दूं, स्थिति नहीं सुधरी है, ना उस वक्त सुधरी थी ना आज सुधरी है। आज सुरक्षित थे, आज सुरक्षित हैं, ये आप लोग नारा बुलंद, बुलंद करते जाइए, लेकिन आप जो कह रहे हैं ना इतने केस इतने केस, अरे रहने दीजिए सर, रहने दीजिए।
बहन जी के राज को, लॉ एंड ऑर्डर को पूरी देश की जनता ने देखा श्वेता जी।
हटाती क्यों जनता, हटाती क्यों जनता, जनता हटाती क्योंकि तब एक, एक था कमान एक के हाथ में।
बहन जी के राज में अपराधी या तो जेल के अंदर या प्रदेश के बाहर।
आपकी बहन जी यही कहती थी, कमान मेरे हाथ में। तस्वीर हमने देखी है जूते साफ करते भी सर, तो मत बोलिए, देखी है ना सबने, यहाँ पैनलिस्ट सब कोई का, नहीं नहीं सर, मैं गलत, मैं गलत हूं, मैं गलत हूं, मैं गलत हूं, किसी पैनलिस्ट से पूछ लीजिए।
ये दुष्प्रचार कहाँ से आप श्वेता जी करती हैं? कहाँ से दुष्प्रचार करती हैं आप समझ में नहीं आ रहा है। ये दुष्प्रचार दुष्प्रचार जो है, ये दुष्प्रचार है ये।
ये दुष्प्रचार कर रही हूं सर,
बिल्कुल दुष्प्रचार है ये।
सच्चाई है, सच्चाई, सच्चाई है।
प्रूफ के साथ बात करूंगी, प्रूफ के साथ बात करूंगी। सभी ने देखे हैं, सभी ने देखे हैं सर, सभी ने देखे हैं।
दिखा दीजिए अगर आपके पास प्रूफ है तो।
वीडियो निकालने लगू, निक, आ, बिल्कुल निकाल के दिखाऊंगी सर।
दिखा दीजिए आपके पास प्रूफ है तो।
और देखिए फिर मजबूर करेंगे कि अभी मैं नहीं चाहती, आप देखिए आप ही का नुकसान होगा सर। सभी ने देखे, यहाँ पैनलिस्ट सभी बैठे हैं। ओपी सागर जी, जो बात प्रेम कुमार जी कह रहे थे कि जिस तरीके से एसपी का रोल, और हमने वीडियो भी देखा सर, वो जिस तरीके से बात कर रहे थे, वो इलाका था, पता नहीं आपने देखा कि नहीं देखा, वो जो इलाका था वो मुस्लिम बहुल इलाका था, और वहां आप खड़े होकर कह रहे हैं, एक बड़ा अधिकारी ये कह रहा है खाओगे यहाँ का पियोगे यहाँ का, चले जाओ ना पाकिस्तान। सर जब आप ऐसे नॉर्मल लोगों से पुलिस बात करती है सर, छवि कभी नहीं, पुलिस मित्र की तो बात ही छोड़ दीजिए, लोग अच्छे खासे लोग दस कदम दूर, हम जैसे जर्नलिस्ट भी दस कदम दूर ही चाहते हैं कि नहीं भाई कौन लफड़े में फंसे। ये बात होती है सर, तो ये कहाँ से, मतलब निर्देश ऊपर से नहीं रहता है कि किस तरीके से हैंडल करना है, या फिर ये आपकी पर्सनल, किसी भी इंसान की अपनी पर्सनल टैकल करने की चीजें रहती हैं, तो शायद बस बोल गए।
देखिए, मैंने पहले भी कहा था कि होता क्या है, कुछ लोग बहुत आगे बढ़ के काम कर लेते हैं। ऊपर से निर्देश क्या होता है, मैं चाहे वो माननीय मुख्यमंत्री के लेवल पे हो, डीजीपी के लेवल पे हो, या अन्य उनसे नीचे के जो सीनियर ऑफिसर्स होते हैं, उनका ये होता है कि आप सख्ती से निपटिए, आप जो है कोई दंगा नहीं होने देंगे, देखते ही गोली मार दिए, एक पहले कहा जाता था, अभी भी है तो, लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि कानून में इसकी इजाज़त नहीं देता। ऊपर के निर्देश जो हैं वो नीचे तक जाते हैं, तो कुछ कुछ का कुछ समझ लेते हैं।
नहीं, आप सिंपल सा जवाब दीजिए, आपको लगता है पुलिस की कार्रवाई शक के घेरे में है हो, मतलब जो भी वीडियोस आपने देखे हैं आपको फील होता है?
नहीं नहीं, बिल्कुल देखिए, मैंने पहले कहा भी है इस विषय पे, वो उनको एडिशनल एसपी को, एसपी को इस तरीके से नहीं बिहेव करना चाहिए। भीड़ में आप कोई भी बात करते हैं, आज जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हर जगह मौजूद रहता है, नहीं तो हर आदमी के हाथ में मोबाइल फ़ोन है, कोई भी रिकॉर्ड करके कुछ वायरल कर सकता है। और फिर हमें तो संयम बरतना ही है,
मतलब इस डर की वजह से, इस डर की वजह से आप कुछ ना बोले, वैसे आप कुछ भी करो।
लेकिन संयम बरतना ही है। मैं आपको let me complete the sentence, मैं आपको कह रहा हूँ पुलिस अधिकारी को
क्या बात कर रहे हो प्लीज। चलिए,
राजनीतिक बयान नहीं देना चाहिए, करेक्ट करेक्ट, कोई राजनीतिक बयान नहीं देना चाहिए पुलिसकर्मी, करेक्ट करेक्ट।
पब्लिक में है उसको संयम बरतना है। कोई कहते हैं, और ना ही तो जाति धर्म के आधार पे कोई कार्रवाई करनी चाहिए और ना ही जो है किसी पॉलिटिकल पार्टी के आधार पे।
मुद्दे की संवेदनशीलता को हर किसी को समझना चाहिए और खासकर जब दंगे जैसे सिचुएशन हो तो सरकार को उस वक्त एक स्ट्रिक्टली निर्देश देना चाहिए, जो लगता है कि हर एक पुलिस वाले के पास वो निर्देश पहुंचने चाहिए कि आप दंगे से कैसे टैकल करेंगे। और इसका ड्रिल आप कह रहे थे तो ड्रिल भी तरीके से अलग हो कि आप इस तरीके से बिहेव नहीं कर सकते कि आप दंगा भड़का बैठे।
हर सरकार यही दे, देखिए श्वेत श्वेता जी, हर सरकार यही कहती है कि दंगे को सख्ती से नियंत्रण में करिए, कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं हो, जान माल का नुकसान ना हो।
चलिए चलिए, उम्मीद करते हैं अजय अरोड़ा जी कि आप लेके बात गए हैं मानवाधिकार आयोग, वहां से जो रिपोर्ट आए ना सर, बस उस पर विश्वास कर लीजिएगा, क्योंकि फिर झंडा बुलंद मत कर दीजिएगा कि अब ये भी संस्था नहीं नहीं, अब वो सर क्लोजिंग का वक्त आ गया।
श्वेता जी आपकी बात का जवाब ज़रूर दूँगा, नहीं देना पड़ेगा। बर्बादी है गुलशन की खातिर हर शाख जहर में डूबी है, हम भी तो अमन के शहरी है, हर जहर को अमृत कर देंगे, हम निष्पक्ष जांच करा के मानेंगे।
चलिए, शिव बन जाइए और जहर पी लीजिए, शिव बन जाइए,
साठ साल में तो आपने देश की जनता को बर्बाद कर दिया।
अच्छा मुझे उम्मीद थी आप
जहर पी लीजिए।
साठ
बोलोगे, मैंने
इसी के साथ इसी के साथ तमाम गेस्ट मेरे साथ पैनल में जुटे, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।
साल में तो देश की जनता को बर्बाद कर दिया। क्या बताएंगे?
पॉजिटिव नोट के साथ अपनी चर्चा को खत्म करती हूँ। तो पॉजिटिव नोट ये है कि सियासत तो सियासतदान करेंगे ही करेंगे, लेकिन हर चीज पर सियासत नहीं होनी चाहिए। मौत पर सियासत ये पहली दफा नहीं है जब हो रही है, कई बार होती है। अब आपके ऊपर है, ये जनता के ऊपर है, आप डिसाइड कीजिए कि कौन आपके लिए काम कर रहा है कौन नहीं, क्योंकि सबसे बड़ी अदालत कोई है तो वो जनता की अदालत है। इसी पॉजिटिव नोट के साथ चर्चा को यहीं खत्म करती हूं। आप देखते रहिए R9TV, सिर्फ खबर के लिए।
लोकतंत्र की हत्या बंद करो।